कि मतलब यहाँ पे इतना मुश्किल है जॉब लेना, मुझे लगता है कि आपको ना इंडिया में जल्दी जॉब मिल जाएगी।
आपने अपनी पहली जॉब यहाँ पे कैसे ढूंढी?
एक्सपेक्ट भी मत करना कि आपको कॉल आएगा। वहाँ पे एक एक ना इकोसिस्टम बना हुआ है, उसमें ज़मीन आसमान फ़र्क है ना। I think like Canada is good.
स्वागत है दोस्तों आज के इस पॉडकास्ट में। आज हमारे पॉडकास्ट में बड़े ही फायरी टॉपिक्स का डिस्कशन होने वाला है, क्योंकि अगर कनाडा की बात होगी तो यूएस की बात होगी, यूएस की बात होगी तो आईटी में जॉब्स की बात होगी, और जब आईटी में जॉब्स की बात होगी तो कनाडा और यूएस में कंपैरिजन भी होगा। अगर कनाडा और यूएस में कंपैरिजन करेंगे तो लाइफ इन यूएस टेम्परेरी होती है, कनाडा के अंदर पीआर मिलती है, जॉब्स कैसी हैं, अपॉर्चुनिटीज़ कैसी हैं, इंटरव्यूज़ कैसे होते हैं, दोनों देशों के बीच में एक सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल कैसे स्ट्रगल करता है, क्या उसको चीज़ें अच्छी लग सकती हैं, इन सब टॉपिक्स पे आज बड़ी डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। हमारे आज के गेस्ट हैं सुंदर, जो कि मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं, मेरे पड़ोसी भी हैं, वो मेरे साथ ही इस सिटी में रहते हैं कनाडा में। तो हमारी मुलाकात काफ़ी टाइम पहले हुई थी, बट उनका सक्सेसफुल करियर आईटी में देख के, इन कंसल्टिंग जॉब, बहुत ही अच्छी कंपनी में जॉब करते हैं, one of the biggest consulting firms in India as well. तो बहुत अच्छा उनका प्रोफेशनल करियर रहा है इंडिया में, फिर यूएस में और फिर कनाडा में। तो जॉब्स के ऊपर, स्पेशली आईटी इंडस्ट्री के ऊपर अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो आज के इस पॉडकास्ट में आपको एक इमिग्रेंट का पर्सपेक्टिव मिलेगा with regard to all of these topics. I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी, तो बने रहिएगा till the end. My name is Sahil. Welcome Sundar भाई, welcome to the podcast.
Thanks है
Thanks for agreeing to come on the channel.
हाँ, finally.
Great, finally आपको टाइम मिला, आपके बिजी स्केड्यूल में से हम आपको निकाल पाए। ग्रेट। तो ऑडियंस को जिनको मालूम नहीं है, um, आप यहाँ पे परमानेंट रेजिडेंट हैं एंड आईटी में काम करते हैं, राइट?
हम्म हम्म
आप आईटी में कंसल्टिंग करते हैं एंड जॉब करते हैं, so you know to and fro जैसे भी आपका चलता रहता है।
हाँ हाँ
बट um, आपसे बात करते हुए मेरे को ना, मतलब जब भी हम जितनी बारी हम मिले तो मेरे को बड़ा एक वाइब आया, you know person who is an innovator, जैसे यू नो नए नए टास्क, नए नए प्रोजेक्ट छेड़ने के लिए।
हम्म
तो मुझे लगा कि यू नो आपकी जो स्टोरी आईटी में जॉब रिलेटेड एंड देन आप यूएस भी काफ़ी साल थे, तो मुझे लगा कि एक यू नो बड़ा वाइड होराइजन, बड़ा uh, बड़ी अच्छे से एक लोगों को थोड़ी समझ मिलेगी।
हम्म या
तो बस उसी के रिगार्डिंग आज की कोई डिस्कशन होनी थी, तो मैंने कहा चलो।
बिल्कुल बिल्कुल, मैं भी बहुत एक्साइटेड था। मैंने कहा पता नहीं कब कब होगा ये, तब even like keep on post postponing this right. So अभी मिले तो चलो ठीक है।
हाँ हाँ, नहीं नहीं अच्छा। तो थोड़ा सा अपना स्टोरी बताओ, कब आए आप कनाडा, थोड़ा सा मुझे बताओ क्या आपका बैकग्राउंड है।
मैं कनाडा आने से पहले यूएस था और हाँ। उससे पहले इंडिया था। तो इंडिया में अराउंड एट नाइन ईयर्स मैंने जॉब किया होगा।
हाँ।
फिर ऐसे ही कंपनी में फ्लोट हुआ कि यार किसको यूएस जाना है ऐसे तो हम कुछ ऐसा सोचा नहीं था और कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि यूएस जाना है तो हमने ही फॉर्म भर दिया।
हाँ। हाँ।
तो एक साल के बाद जब ऐसा लगा कि चलो कुछ चेंज करते हैं तो फिर रियलाइज़ हुआ कि नहीं नहीं एच वन भरा था पिछले साल, वो आ गया लॉटरी में।
हाँ। हाँ हाँ। अच्छा।
तो चलो फिर फिर रियलाइज़ हुआ चलो यार यूएस ही चलते हैं।
हाँ।
क्योंकि वो जॉब जहाँ जहाँ मैं रहता मैं दिल्ली में रहता था उस टाइम पे, फरीदाबाद में जॉब करता था मैं। तो नई जॉब जो थी वो हैदराबाद में थी।
अच्छा।
तो मुझे लगा कि यार जब दिल्ली छोड़ के जाना ही है तो हैदराबाद को जाएँ यूएस ही चले जाएँ। बट ऐसा कुछ ये नहीं था कि मुझे यूएस जाना है यूएस जाना है या वेस्ट जाना है, ऐसा कुछ मेरे को मैं था नहीं।
यूएस चले गए।
बोले ठीक है डॉलर की वैल्यू ज़्यादा थोड़ा पैसे कमा लेंगे।
अच्छा अच्छा।
एक ये थोड़ा फैक्टर था और थोड़ा सा वहाँ ऐसा बहुत सारे लोग जो एच बी वन भी जाते थे तो उसमें कि यार यूएस ऐसा है वैसा है तो हमें कहा था कि चलो ठीक है कि वहाँ जा देख लेते हैं एक बार एटलीस्ट कि दुनिया के उस तरफ़ कैसी लाइफ होती है।
हाँ। कैसी लाइफ है?
बिकॉज़ एक एज अ ट्रैवलर जाना अलग चीज़ है और एज अ रेजिडेंट वहाँ रहना और वो सब चीज़ें देखना वो बहुत अलग एक्सपीरियंस होता है। तो फिर आ गए इधर और फिर यहाँ पे आके काफ़ी अच्छा लगा।
हाँ।
मतलब जो मैंने सोचा था कि लाइक उससे भी बहुत ऊपर था। मतलब एक होता ना एक नई चीज़ होती है तो एक अलग ही चीज़ था, बहुत मुझे अच्छा और जिस तरह का मैं नेचर है कि कि मैं खुद के अपने बहुत सारे प्रोजेक्ट करता था यार ये वो तो अगर आप, मैं मैं ऐसा नहीं बोलूँगा मैं मटेरियलिस्टिक हूँ बट मैं कुछ कुछ चीज़ें जैसे कुछ मैं बोलता ना अर्ली अडॉप्टर्स में से आप मुझे समझ सकते हो।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
या कुछ नया फ़ोन आया या कुछ नई टेक्नोलॉजी आई तो चलो यार इसको एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं।
एक्सपेरिमेंट हाँ।
उसके लिए आपको पैसा चाहिए राइट तो वो सब चीज़ें मुझे मुझे जिस तरह का मैं हूँ मुझे भी लगा कि यार ये चीज़ें मेरे लिए बहुत सही काम कर रही है और मैं बहुत खुश था।
हाँ। हाँ।
ठीक है फिर उसके बाद कुछ फिर मुझे लगा कि चलो मैं आ, मेरा वीज़ा का एक कुछ इश्यू हो गया था लाइक ट्वेंटी नाइनटीन में।
हाँ।
बट मैं ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहा था कि मुझे मतलब कनाडा का भी देख रहा था कि यार दोनों पास पास हैं। मेरे पास ऑप्शन और थे कि मैं यूरोप भी जा सकता था ऑस्ट्रेलिया भी जा सकता था सिंगापुर वगैरह भी मैं देख रहा था।
ओके।
बट मुझे लगा कि क्योंकि मैं बता रहा था ना कि मैं सामान बहुत जल्दी इकट्ठा कर लेता हूँ तो मुझे लगा कि यार ये मैच है राइट आपने ट्रक में सामान भरा और कनाडा चले गए तो बहुत सही इजी ट्रांजिशन है आपको इलेक्ट्रॉनिक्स चेंज नहीं करने हैं बिकॉज़ मुझे याद है हम लोग इंडिया में थे तो किसी फ्रेंड से कुछ मंगाया तो फिर उसके लिए वो कन्वर्टर ये वो सब वो सब चीज़ें हैं वो मेरे को अच्छा लगा यार ठीक है यार ये चीज़।
हाँ। हाँ। इजी ट्रांजिशन हो जाएगा। हाँ। वो गोल पेन वाला एंड then सीधा ये
तो मैं कहा यार ईजी है यहाँ से वहाँ कब तक मतलब यहाँ वहाँ जाएँगे। और फिर अब पता नहीं फिर मुझे लगा कि <clears throat> कनाडा में एक अच्छी चीज़ है कि आप वापस यूएस जाने का ऑप्शन बहुत अच्छा है।
हाँ।
आजकल बहुत सारी IT consulting companies हैं जो आपको रिमोटली काम करने के लिए अलाउ करती हैं।
करेक्ट।
तो आप यहाँ रह के भी यूएस से काम कर सकते हो आपको और सैलरी आपकी ऑलमोस्ट सेम ही रहती है।
सारा आप वो कर सकते हैं।
हाँ तो और जाना भी हो तो जा सकते हैं Canadian citizens are free to go to US
hmm हम्म
तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। वो सब मैंने रिसर्च करके मैंने कहा चलो चलते हैं। तो फिर मेरा प्लान था कि यहाँ कुछ साल रहते हैं फिर वापस जाऊँगा यूएस फिर यहाँ पे आया तो कोविड हो गया।
हम्म।
और फिर मुझे ये इनिशियली मुझे ऐसा लग रहा था कि यार थोड़ा सा मतलब उतना नहीं है जितना मैं सोच रहा था Canada because I was thinking कि या US if US is ten और India if I just consider one but India नहीं है वन एंड तो बट मैं सोचा था कि on a scale like if I have to हाँ।
हाँ। हम्म। मतलब on on a scale basically reference मतलब अगर आप अगर यूएस को टेन लेते हो तो आप कनाडा को क्या स्केल देते हो?
मतलब जो अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे हैं जो लाइफस्टाइल यहाँ पे है मैं कहूँगा लाइक फाइव टू सिक्स हाँ जो बिकॉज़ बट ठीक है मतलब ये एक ना एक सिर्फ एक एंगल है देखने का।
फाइव टू सिक्स
बिकॉज़ आप सोचते हो कि पैसा या अपॉर्चुनिटी एक लाइफ मतलब वो क्योंकि वहाँ पैसा ज़्यादा है अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा है आप जल्दी ग्रो कर सकते हो कंपनियाँ बहुत ज़्यादा है उनकी इकोनॉमी ओपन है सॉरी तो यहाँ पे उतना नहीं है।
हम्म। हम्म।
बट अगर आप एक होलिस्टिक पिक्चर देखेंगे तो ओवरऑल ना आपको लगेगा कि यार ये भी उतना बुरा नहीं है।
हम्म।
मतलब आप देखो कि बेनिफिट्स यहाँ पे ज़्यादा हैं गवर्नमेंट थोड़ा सा सपोर्ट करती है।
हम्म।
अब उन लोगों की मैं बात नहीं करूँगा जो यहाँ पे लाइक पी आर पे आते हैं तो मैंने काफ़ी मेरे दोस्त हैं बन ही जाते हैं ऑब्वियसली आप कहीं पार्क जाते हो तो कोई अपनी कंपनी का मिल जाता है कोई बंदा मिल मतलब इंडियन मिल जाता है तो फिर उनसे आप बातें करते हो तो आपको लगता है कि नहीं नहीं यार यहाँ पे बहुत सारे लोग हैं जो बहुत स्ट्रगल करके आए हैं और ऐसे ऐसे लोग जो वहाँ डॉक्टर थे यहाँ पे आके उन्होंने ऊबर ईट्स में लाइक ऐसे किया शुरू के दिन कार अभी नहीं थी तो फ्रेंड से ऐसे लीज फ्रेंड से ऐसे लेके थोड़े दिन कार तो डिलीवर किए।
हम्म। करेक्ट करेक्ट गाड़ी पे लेके।
मैं कई बार देखता हूँ कि यहाँ पे अमेज़न की डिलीवरी वैन्स होती हैं और छोटे छोटे बच्चे जो कॉलेज जाने वाले बच्चे थे वो वो यू हॉल की वैन को किराए पे लेके डिलीवरी कर रहे हैं।
करेक्ट हाँ। ये हॉल के रेंट लेके रेंट लेके करते हैं।
But which is very smart मतलब मैं बड़ा इंप्रेस हुआ यार कि यार ये भी बिजनेस एक मॉडल है पैसे कमाने का तरीका है।
हाँ। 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 हाँ।
बट ये स्ट्रगल है मतलब उनके लिए बट ठीक है उनकी एज कम है तो मतलब फॉर्चुनेटली मुझे उतना नहीं करना पड़ा शायद उतना करना हो तो मैं वापस चला जाता कि नहीं यार मतलब तो फिर यहाँ पे आया मुझे ओवरऑल मुझे फिर थोड़ी जब इतने साल हो गए तो मुझे फिर अच्छा लगने लग गया।
करेक्ट हम्म।
मैंने कहा यार ठीक है यार इतना भी बुरा नहीं है लाइफ कूल है यहाँ पे। मतलब जो वर्क कल्चर है वो सिमिलर है यूएस की तरह चार लाइक नौ से आप चार पाँच बजे या छः बजे जब तक आप काम करते हो उसके बाद आपकी लाइफ है।
हम्म।
आ, मेरे लिए इंपॉर्टेंट था कि यार आपके जो सराउंडिंग है वो पॉजिटिव हो।
हम्म।
और हमेशा बस की भीड़ इसकी भीड़ वो ट्रैफिक है ये वो। आ, थोड़ा ऐसा कि नहीं है कि मुझे जाना पड़ा तो मैं बहुत बहुत पछताऊंगा ऐसा नहीं है बट ठीक है मतलब ये है तो अच्छा है मतलब ऐसा है।
हम्म।
और ऊपर से फिर जो मैं करता रहता हूँ वो मुझे वो करने के लिए मिलता है। अभी इंडिया में क्या होता है ये बैन हो गया वो अब इम्पोर्ट नहीं कर सकते वो नहीं कर सकते तो वो वो थोड़ा सा इशू रहता है और आपको बहुत ज़्यादा पैसे पे करने पड़ते हैं।
वो थोड़ा सा इशू रहता तो तो अब जैसे अब आप यहाँ पे बोटिंग करते हैं है ना? आपके पास अपनी बोट है देन मैंने नीचे देखा आपने डेटा अपना बिटकॉइन माइनिंग भी करते हैं तो आपने पूरा अपना एक नीचे एक तरह से मैन के पूरा सेटअप किया हुआ है।
हम्म। हाँ हाँ।
um, इतनी ही लिवरेज आपको यूएस में भी थी मतलब इतना ही इजी और ये सब था मतलब how do you compare the ease of setting up in US इतना सब कुछ and then ease of setting up here in Canada
हम्म। See, ease of setting up is same in both the countries.
okay ठीक है।
It's all about money. Like no, and I what I felt is like see the if you look at the currency ratio, right?
हाँ।
Earlier it was 1.1 versus 1.25. Now it has back to 1.3 नहीं 1.4 भी हो चुका है बीच में 1.38 तक देखा था मैंने.
हाँ अब वन पॉइंट थ्री हो चुका है। वन पॉइंट थ्री फोर हाँ थ्री एट तक हो गया yes
But that is not not only the factor.
फैक्टर इसमें यह भी है कि यहाँ की इकोनॉमी ना क्लोज्ड है।
हम्म।
अगर कोई नया ब्रांड आता है ना यहाँ पे तो आपको उसका सिर्फ कन्वर्जन नहीं पे करना होता, आपको उसके प्रीमियम भी पे करना होता है।
ठीक है। हम्म।
जैसे छोटी चीज़ बताता हूँ, जैसे कोई कैमरे का लेंस है, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ।
ओके।
अब वो कैमरे का लेंस थाउजेंड डॉलर का है, यहाँ पे आपको इसको तेरह सौ रुपये नहीं देने, यहाँ पे उसको होता आपको सोलह सौ दो हज़ार भी देने पड़ जाएं, क्योंकि वो नंबर ऑफ यहाँ वो आइटम्स यहाँ पे कम है।
पंद्रह सौ सोलह सौ देना करेक्ट। हम्म।
ड्रोन आपको लेना है तो वो वो कम है।
हाँ।
तो वो सब चीज़ें यहाँ पे आपको लगेगा कि यार थोड़ा सा वैसा है। अगर लेकिन मैं ये बोलता हूँ कि ये चीज़ सब कुछ नहीं है।
हम्म।
अगर आपको आप मिनिमलिस्टिक हो, आपको लगता है यार चलो अच्छा खाओ अच्छा पहनो, कहीं जाएं तो घूम लें, तो इसके लिए आपको कोई टेंशन नहीं है। खाना यहाँ अच्छा है, सस्ता तो नहीं बोलूँगा लेकिन ठीक है, मतलब इन कंपेयर टू यूएस ठीक है।
कंपेयर
तो इतना आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और जो आदमी नया सेटलर है वो इन बारे में सोचता भी नहीं है कि मैं बोट लूँ या मैं ये करूँ मैं वो करूँ। That you have empty like no plenty of time to think about all those things.
हम्म।
तो मैंने एक्चुअली मैं यूएस था तो आई वाज ऑलरेडी स्पॉइल्ड, तो वहाँ थोड़ा पैसा भी ठीक है तो चलो यार ले लेते हैं यार, यार चलो यार ये देखा चलो यार ये ले लेते हैं <laughs> तो ऐसा एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं।
हाँ। सारा कुछ लेकर रखा हुआ था हमने।
हाँ तो वो सब कर लिया। बाकी मैं आ, मेरा ये भी है कि मैं थोड़ा डीआईवाई भी करता था, जैसे इंजन देखा तो इंजन चलो यार इसमें इंजन क्या प्रॉब्लम है, चलो टाइमिंग सेट कर देते हैं, इसका पिस्टन खोल के ही देख लेते हैं।
हम्म। हाँ। तो Elon Musk type Elon Musk type आपका थोड़ा
<laughs> नहीं इलॉन मस्क सी आई मीन मेरा अलग है। मेरा ये है कि मैं I do this for fun, और मेरा कहना है कि जब आप फन में पैसा इन्वॉल्व कर लेते हो ना, फिर that like the fun like हाँ तो फिर वो फन नहीं रहता, फिर वो आपको ना फिर उसमें गोल्स आ जाते हैं, फिर फिर आपको आता है कि यार यार ये करना पड़ेगा, यार वो मेरा वेट कर रहा है इस चीज़ का।
मतलब बिजनेस एलिमेंट अगर डाल दो तो आप फिर वो चला जाता है। तो जैसे अब आपने <clears throat> हाँ फॉर ऑल those नो आपके पास अपनी ड्रोन का अपना एक सॉर्ट ऑफ मिनी फैक्ट्री भी है आपके पास।
हाँ हाँ
तो अब जैसे ड्रोन लॉज कनाडा में तो बड़े स्ट्रिक्ट हैं, तो वो कनाडा यूएस में तो कुछ भी उनको इशू नहीं है।
हाँ नहीं ऐसा नहीं है।
अच्छा।
तो एक्चुअली इसकी भी अपनी चीज़ें हैं राइट। इनिशियली uh, मैं देखा था कि ड्रोन में इतने लॉस थे नहीं, फिर बहुत सारी न्यूज़ आई कि कोई एयरपोर्ट में कहीं ड्रोन कहीं कहीं एयरपोर्ट लाइक नो प्लेन में घुस गया, कहीं कुछ हो गया, कहीं कुछ हो गया। तो यार लेकिन वो वो किसी के पास ना उसका फुटेज है ना उसका कुछ ऐसे दिखा रहा है कि एविडेंस क्या है। बिकॉज मैं थोड़ा सा फॉलो भी करता था कि जो लोग इसमें एक उनपे केस भी हुआ था, बहुत सारे ड्रोन की जो एंथुसियास्ट थे उन्होंने कहा था, बट बाद में रियलाइज हुआ कि यार कि जो कॉर्पोरेट्स है ना वो भी एक स्पेस होता है आपका राइट, उसको क्या कहते हैं मैं भूल गया, उस एरिया में ही आप ड्रोन उड़ा सकते हो।
Correct करेक्ट.
तो वो बहुत सारे कॉर्पोरेट्स भी उस एरिया को कैप्चर करना चाहते हैं because drone deliveries के लिए या और चीज़ों के लिए वो उनको भी वो स्पेस चाहिए।
Okay. Okay.
और बाकी ड्रोन जो एंथुसियास्ट है इंडिविजुअल है, हाँ वो बैंडविड्थ आपको यूज़ करनी है, उनको यूज़ करनी है।
Just like बैंडविड्थ हो गया, जैसे वो रेड रेडियो का।
तो फिर अब फिर ऐसे, मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रोपागेंडा था, कुछ भी नहीं था, मतलब आप क्यों नहीं उड़ा सकते ड्रोन राइट, अभी आसमान है। लेकिन बस फिर वो है कि प्राइवेसी का आ गया, कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हो गए कि जहाँ पे कोई किसी का वीडियो निकाल रहा है विदाउट देयर परमिशन।
करेक्ट।
लेकिन अभी भी ऐसा नहीं है, अभी भी रूल्स कैसे हैं कि आप अगर आपका ड्रोन 250 ग्राम से ऊपर है then you have to take like small test, वो बहुत ईजी होता है, वो आपको मिल जाता है।
हाँ।
और आप 250 ग्राम से छोटा है तो then you can just fly, that's that's fine, मतलब हाँ।
हाँ। okay okay ओके। जॉब्स के मामले में आपको क्या लगता है कि एग्जैक्टली अगर हम एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन करें, जैसे अगर आप, जैसे अब आप आईटी में हो ना, तो जॉब्स आईटी की यूएस में um, या फिर कनाडा में, दोनों में अपॉर्चुनिटीज़ में क्या डिफरेंस है इन टर्म्स ऑफ, मतलब तीन चीज़ों में मैं देखना चाहूँगा कि ईज कितना है ढूंढना, मतलब कितनी ईजिली मिल जाती है, दूसरा पैसे का क्या डिफरेंस है, और तीसरा जब आप ज्वाइन कर लेते हो तो सस्टेनेंस कह लो, कंपटीशन कह लो, परफॉर्मेंस कह लो, वो सब में क्या डिफरेंस है?
हम्म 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 हम्म। मैं ना उल्टे शुरू करता हूँ परफॉर्मेंस वाली बात से।
हाँ।
परफॉर्मेंस में तो कोई डिफरेंस नहीं है। मुझे लगता है कि कैनेडियंस इन जनरल ज़्यादा पोलाइट होते हैं यूएस वालों से, मतलब कल बाय कल्चर ही ऐसा है।
ओके,
और ये वैसा भी होता है, जैसे अगर आप न्यू हैम्पशायर चले जाओ, मेन चले जाओ यूएस में भी, तो वहाँ के लोग भी थोड़ा सा कूल डाउन रहते हैं, हर चीज़ थोड़ा स्लो चलती है, एवरीथिंग इज लाइक गुड। तो सेम कल्चर कनाडा का भी है।
ठीक है,
तो मुझे आईटी में तो अभी तक मैंने देखा नहीं, और मैं बहुत सारे मेरे फ्रेंड्स भी हैं, सारा सर्कल ही आईटी में ही है, तो उनसे भी मेरे को यही लगता है कि यार everything is slow but but cool, आप एक ग्रेजुअल प्रोग्रेस करते रहते हो, इतना कुछ इतना कुछ वो नहीं, प्रॉब्लम नहीं। अब हाँ, वो ऑर्गेनाइजेशन लाइक मैनेजमेंट लेवल पे चेंज हो गई तो आप फिर उसमें कुछ नहीं कर सकते, वो तो आपकी फिर किस्मत ही ख़राब है।
करेक्ट, करेक्ट,
तो बट हाँ, ईज ऑफ जॉब जो जो जॉब फाइंडिंग वाला फेज होता है उसमें तो मैं बोलूँगा कि, और पैसे के मामले जो आपका सेकंड था उसमें उसमें ज़मीन आसमान फ़र्क है, ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
ओके,
मतलब मुझे लगता है कि आपको ना इंडिया में जल्दी जॉब मिल जाएगी इन कंपेयर टू कनाडा।
हम्म, है ना, मेरे को भी ऐसे ही लगता है।
हाँ हम्म मतलब यहाँ पे इतना मुश्किल है जॉब लेना, और मैंने बोला ना कंपनियाँ इतनी स्लो हैं कि अगर आप रेफरेंस के थ्रू नहीं हो या आप कोई लाइक कोई रिक्रूटिंग एजेंसी के थ्रू नहीं हो ना, तो एक्सपेक्ट भी मत करना कि आपको कॉल आएगा।
मैंने मतलब आप मानोगे मेरे को इतनी कॉल्स आती हैं और मैं क्लाइंट्स को बोलता हूँ, मेरे से सब ये पूछते हैं कि साहिल मतलब कितना आसान है नौकरी ढूंढना।
हम्म
मैं कहता हूँ मतलब these guys are primitives.
हम्म हम्म
Actual में देखा जाए अगर कोई ऐसा देश अभी तक सिर्फ रेफरल्स पे चल रहा है और रेफरल्स पे इतना स्ट्रांग चल रहा है तो प्रिमिटिव्स वो है ना, मतलब you are not giving, you are not giving open opportunities to to other people.
हम्म हम्म hmm हाँ
हालांकि इतना बुरा नहीं आई वुड से कि अलग अलग इंडस्ट्री का अलग अलग वो हो सकता है, बट डेफिनेटली मतलब ओपन वर्क परमिट और ये सब चीज़ें थोड़ा सा मतलब लोगों को ना प्लान करके चलना ज़रूरी हो जाता है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, बट यूएस में जॉब्स मिलनी आसान है, इट्स
बहुत मतलब आईटी में तो ऐसा है ना कि अगर अगर आप मतलब मैं जब यूएस में था तो I never thought of changing, but ऐसा होता है ना कि यार कि कभी कभी आपको लगता है चलो यार ट्राई तो मार लेते हैं, अब डाल के देख देते हो, तो you get on an average for like whole two three years four years I got on an average one or two calls in one or two weeks, like ऐसे one call every every week
हम्म हम्म मतलब अगर आपने रेज्यूमे फ्लोट कर दिया तो कॉल आती रहती है।
call आएगी। और बार आपका कीवर्ड होना चाहिए, जैसे आप डेटाबेस डेवलपर हो, आप जावा डेवलपर हो, लेकिन ये जो थोड़े स्किल्स होती है जहाँ डेवलपर की, इनकी लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा है।
ऑफ कोर्स, ओके,
तो मतलब आपको इतनी कॉल्स आएंगे आप बोलोगे यार आप खुद ही परेशान हो जाओगे। मतलब अगर आप उस रेंज में नहीं हो, आप वो रेंज एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हो, जैसे मैं एग्जांपल सेट कर रहा हूँ, ऐसा कुछ है नहीं कि इतनी होती सैलरी, बट एग्जांपल सेट कर रहा हूँ, जैसे जावा डेवलपर है एक और लीड डेवलपर है, तो हंड्रेड एंड फिफ्टी थाउजेंड आप मान लेते हैं।
तो अगर आप बोलते हो आप अगर टू हंड्रेड मांग रहे हो टू फिफ्टी मांग रहे हो then you might not get a call और ये भी वो ज़्यादा आगे नहीं बात बढ़े। बट आप एक्सपेक्ट कर रहे हो उतना तो शायद आपको मिल जाए और ईजी है आपको मिलना।
ओके।
अगर आप उत, आप उतना ही आप कैनेडियन करेंसी में आप एज ए जावा डेवलपर मांगोगे ना तो शायद आपकी बात भी ना बने।
हाँ। हम्म।
तो आप और ऊपर से फिर कॉल भी शायद मुश्किल ही आएगी। मतलब आ जाएगी ऐसा नहीं है बट आप सोचो hundred and fifty thousand dollar यहाँ के हिसाब से may be around two twenty के आसपास हो जाना चाहिए राइट तो टू ट्वेंटी आप मांग मतलब चांस ही नहीं है।
करेक्ट करेक्ट। सवाल ही पैदा नहीं होता।
सवाल ही पैदा नहीं होता। मतलब unless until you are working for technology और small firm let's say आप बोलो कि फेसबुक के लिए या या गूगल के लिए या अमेज़न के लिए आप काम कर रहे हो जहाँ पे लाइक सात सात राउंड होते हैं और बहुत ज़्यादा आपको like you have to be like one percent of that whole thing तो उसमें अलग बात है।
यहाँ पे मेरे ख्याल से CEO हाँ।
अगर आप जनरल लाइक इंश्योरेंस डोमेन में जा रहे हो बैंकिंग में जा रहे हो तो भूल जाएँगे मतलब उसमें तो आपका हंड्रेड भी मिल गया ना हंड्रेड एंड ट्वेंटी मिल गया।
हम्म।
और मैं सारे ये मैं नंबर सिर्फ़ एग्जाम्पल के लिए रेफरेंस के लिए बता रहा हूँ मैं। वहाँ पे मतलब वहाँ पे ये ईजी है मतलब वो फटाफट इंटरव्यू कॉल आ रहे हैं फटाफट हो रहा है। आप उनकी साइड पे जाके करो तब भी हो रहा है और वहाँ पे एक एक ना इकोसिस्टम बना हुआ है कि कंपनीज़ का अपने अलग रिक्रूटर्स हैं एक एक अलग बाकी दूसरी कंपनी जो सिर्फ़ एच आर सर्विसेज़ देती हैं या हायरिंग सर्विसेज देती हैं उनकी अलग तो बड़े क्विक हैं वो लोग।
हम्म।
यहाँ पे मैंने उतना नहीं देखा।
ओके।
बाकी या मतलब मेरे को लगता है कि उन फ़र्स्ट थर्ड पॉइंट तो सिमिलर है बट बाकी दो पॉइंट ईज ऑफ़ जो आपने बोला ईज ऑफ़ हाँ थोड़ा मुश्किल मुझे लगता है कि
हम्म। मतलब ईज ऑफ़ जॉब फाइंडिंग यहाँ पे आपको लगता है मुश्किल है। आपने अपनी पहली जॉब यहाँ पे कैसे ढूंढी?
मैं तो ट्रांसफ़र पे आया था मतलब सेम कंपनी से यहाँ पे आया था और लाइक
अच्छा इंट्रा कंपनी इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र और आपकी पीआर भी आईसीटी पे ही हुई थी है ना? Intra company transfer points claim करके।
हाँ हाँ वही।
तो आपने कैनेडियन एक्सपीरियंस के पॉइंट क्लेम किए और वो किए।
यस हाँ।
तो अच्छा मुझे एक बात बताओ कि किसी को अगर ये चीज़ समझ में आए कि यहाँ पे जॉब्स मिलनी मुश्किल है राइट तो आए ही क्यों यहाँ पे?
हम्म।
मतलब अगर पैसा कम है यूएस से जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ कम है यूएस में तो फिर भी आप यहाँ पे आपको क्या लगता है कि क्या बेनिफिट है यहाँ पे आके?
हम्म। हम्म। मतलब मैं बताता हूँ कि देखो यहाँ पे
क्या ये इसलिए तो नहीं है कि यूएस नहीं रहने दे रहा तो इसलिए लोग कहते हैं चलो सेकंड बेस्ट पे चल लो।
नहीं ऐसा नहीं है ऐसा मैं नहीं बोलूँगा कि यूएस नहीं है या ये कनाडा नहीं है। मतलब मैं बोलता हूँ कि यार अगर हम देखो आप देखिए कोई आदमी जब पैदा होता है वही सोचता है कि यार थोड़ा बड़ा होता है तो सोचता है मैं इंप्रूव करूँ लाइफ को राइट कोई तो ये सोचता है कि मैं स्टेगनेंट ही रहूँ कि अगर मैं किसानी कर रहा हूँ तो मैं किसानी करता रहूँ। वो सोचेगा यार कि यार मैं चार खेत और खरीद लूँ या थोड़ा सा ना मैं और कुछ कर लूँ थोड़ा सा ज़्यादा पैसा कमाता है तो फिर अपने देखा होगा हर आदमी सोचता है कि यार थोड़ा शांति चाहिए लाइफ में।
करेक्ट हाँ।
मतलब यार कितना मैं भागता दौड़ता रहूँगा राइट मतलब और ये सेंस है ना इंडिया में बहुत बाद में आता है कि यार थोड़ा सा ना अभी काफ़ी बाद में जैसे आपने खूब लाइक पूरा कर लिया आप साठ साल के हो गए अब आपकी हिम्मत नहीं है करने की।
हम्म।
तो जो मुझे ऐसा लगता है कि जो इंडिया में रह के मैं इंडिया को ऐसा बुरा नहीं बोल रहा हूँ इंडिया मतलब मैं आज मतलब मैं चाहूँगा कि यार कि मैं जाऊँ इंडिया में और मैं, मैं प्लान भी है कभी हो सकता है बाद में जाऊँ कि जो क्लटर है ना इंडिया में वो मेरे को थोड़ा सा लगता है कि यार वो आपको शायद फोर्स करता है इस ऐसी कंट्रीज में रहने के लिए। क्लटर मतलब छोटी छोटी चीज़ों का।
और अदरवाइज अपॉर्चुनिटीज मुझे लगता है इंडिया में अब काफ़ी अच्छी है।
काफ़ी बहुत अच्छी है।
कॉर्पोरेट में अगर आपको ग्रोथ चाहिए तो मेरे ख्याल से India is very good undoubtedly.
हाँ। Very good
मतलब आप कंपनीज में you know higher official level, you know C X O, V P और ये सब पे आप अच्छी मेहनत करो तो आपको कॉरेस्पॉन्डिंग रिजल्ट बड़ी जल्दी मिलेगा यू इंडिया में।
किसी भी लेवल पे इवन डेवलपर। हम्म। हाँ और आपके पास आपके पास लिक्विडिटी भी है। आप कंपनी आपके ना आपको कोई ओपन वर्क परमिट की चिंता करनी है ना कुछ करनी है।
हाँ
आ, हमने कभी सोचा भी था इस बारे में कि आपका क्या स्टेटस है इंडिया में जब थे तो अरे यार ये डाला पेपर दो महीने वेट किया चलो दूसरी कंपनी चेंज है।
हाँ, दूसरी कंपनी उठा दो ना। मतलब इंडिया में मुझे याद है जब मैं जॉब्स जब मैं करता था तो at any given point of time, मतलब एक जगह जॉब, मतलब I switch a lot of companies, तो हमेशा मेरे पास एक जॉब ऑफर होता था, राइट।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
बट जब मैं यहाँ पे आया तो इट वाजंट दैट ईजी। मतलब आने वाले को अगर कोई जॉब करता है तो उसको ज़रूर ये चीज़ माइंड में रखनी चाहिए कि जॉब्स के लिए आपको मेहनत अभी से शुरू कर देनी चाहिए।
हाँ। हम्म। हाँ और अ, <clears throat> इस पे मतलब मैं आपके पहले वाले क्वेश्चन पे आता हूँ कि यहाँ पे क्यों आना चाहिए एक्चुअली।
हाँ हाँ,
तो मेरा मेरा उस पर यह था कि अगर आपको लग रहा है कि आप वहाँ पे जॉब करते हो, अच्छा कमा रहे हो, लाइक लेट्स से इंडिया में आज की डेट में सस्टेनेबल सैलरी लाइक एक लाख या डेढ़ लाख एक अच्छी सैलरी है जिसमें आप अच्छा फ्लैट ले सकते हो।
पर मंथ, पर मंथ
अच्छा क्या मतलब depending on city where you live, but अच्छा एक फ्लैट ले सकते हो और अच्छी कार ले सकते हो और ले सकते हो। बट बट एक जो डेली के चीज़ें होती हैं राइट, कि आप उठे, अब ट्रैफिक, फिर आपने वो हवा, वो मतलब सो वो सब ट्रैफिक और फिर हवा और ये सब यहाँ वो वहाँ ये फिर वो वो सब चीज़ें अगर आपको नहीं करनी है, आपको लगता है कि यार तो कनाडा वो वो चीज़ है कि आपको लाइक आपको हवा के बारे में टेंशन नहीं करनी है। लाइक मतलब मुझे याद है कि इंडिया में अगर आप इतना ट्रैफिक होता था कि मतलब फर्स्ट टाइम मुझे याद है मैं बॉस्टन में आया था और मैं रात में रात में आया था, मैं काफ़ी तीन बजे आया था, सुबह वो उठा, मैं मैं बाहर बा, बालकनी में गया, मैंने कहा यार ये मतलब आसमान नीला इतना ही होता है क्या, मतलब ये ये मुझे दिख रहा है तो बहुत मतलब साफ यार इतना क्या यार।
नीला इतना है। दुबई से तो बिल्कुल कंपेयर मत करना, दुबई सबको पीला पीला दिखेगा।
हाँ। <laughs> अच्छा मैं मैं गया नहीं, बट मैं फर्स्ट टाइम ही मेरा था वहाँ पे, किसी बाहर इंडिया से बाहर फर्स्ट टाइम था, तो मैं यार बड़ा इंप्रेस हुआ। मैंने कहा ये चीज़ है और चीज़ें ना बहुत क्लियर है, मतलब अगर दो प्लस दो चार है ना तो चार ही है, आप कोई जुगाड़ नहीं लगा सकते, आप किसी से कहीं रिक्वेस्ट नहीं लगा सकते, ना पुलिस वाले से ना मिनिस्टर से, कुछ नहीं।
बहुत ज़्यादा नीला है।
और जो किसी बड़े ऑफिशियल की अथॉरिटी है ना किसी भी चीज़ के ऊपर, जो उसके राइट्स है ना वो ही आपके राइट्स हैं। अनलेस अनटिल आप बिल्कुल ही कुछ लाइक एमपी लेवल पे बात कर रहे हो तो वो अलग उनका मतलब हो सकता है कि यहाँ पे भी करप्शन हो, ऐसा नहीं है कि यहाँ नहीं होता, बट वो हाई लेवल पे होता है, कॉमन लेवल पे आदमी पे नहीं, नहीं होता।
कॉमन लेवल पे आपको अफेक्ट नहीं करता।
तो आपके जो आपके जो कॉन्फिडेंस है ना वो बहुत आपको वो करता है। और ऊपर से ये छोटी छोटी चीज़ों में ना आपको सोचने की जरूरत नहीं है।
ना सरकारी ऑफिस में ना कहीं ना कहीं आपने गया आपका कार्ड हो गया कई बार फ़ोन पे काम हो जाता है। तो वो चीज़ें ना जो जो हमारा इंडिया में जो चीज़ें जो चीज़ें हमारा सिक्सटी परसेंट टाइम ले लेती है ना ऑफिस के टाइम तो मतलब बहुत ही कम होता है।
हम्म।
जो ज़्यादा टेंशन और स्ट्रेस वाला जो देता ना वो यही चीज़ें होती हैं।
हम्म।
ठीक है तो वो चीज़ें ना यहाँ पे बिल्कुल सिंप्लीफाइड है। तो अगर आपको उस चीज़ लाइफस्टाइल के लिए आना है तो I think it's very good
I I give an example हुआ क्या कि अभी मैंने इंडिया में अभी अपनी कंपनी इनकॉर्पोरेट करी है।
हम्म हाँ।
अभी ये चल ही रहा है आजकल। <clears throat> एक्सपीरियंस बताता हूँ।
हम्म
ऑनबोर्डिंग के लिए मैंने एक वहाँ की बड़ी फेमस आईटी कंपनी है जो कि पेमेंट सिस्टम्स में है। मैं नाम नहीं लूँगा मैं ज़बरदस्ती बट बहुत ही बड़ी कंपनी है, बहुत बहुत ज़्यादा नाम है उनका।
हम्म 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 हम्म
एंड आईटी वेल एनेबल्ड है मतलब सब कुछ आपको कुछ नहीं करना, अगर वो चाहे तो पूरी आपकी डिजिटल ऑनबोर्डिंग करके काम खत्म कर सकते हैं।
हम्म
आज मेरे ख्याल से दस दिन हो चुके हैं।
हम्म
कभी केवाईसी का पंगा है, कभी पैन कार्ड का पंगा है, कभी हम आपको कॉन्ट्रैक्ट भेज रहे हैं, कभी हम आपके पास आरएम भेज रहे हैं, कभी वो पिकअप करेगा, कभी वो कुछ करेगा।
हम्म हम्म
मतलब सर दस दिन हो चुके हैं।
हम्म
मैंने लिटरली अपना सर पकड़ लिया। मैंने कहा अगर मैं इंडिया में बैठा हूँ, एक मतलब कितनी छोटी सी नहीं टुच्ची सी चीज़ है कि मेरे को एक बैंक अकाउंट खुलवाना है, कंपनी खुलवा ली है, एंड किसी को भी पता है, मतलब जैसे ये जग जाहिर बात है कि एक नई कंपनी खुली है, it's a new born baby, you don't have a PAN card, you don't have a transaction history, you don't have the infrastructure कि आप उस चीज को सपोर्ट कर सको।
हम्म हाँ हम्म हम्म हाँ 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 हम्म
अगर आप एक नई कंपनी को एक बैंक अकाउंट नहीं दे सकते तो आप उसे व्हाइट में काम कैसे कराओगे?
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अनचाहे, चाहते ना चाहते उसको कैश पकड़ना ही पड़ेगा, है ना?
यही चक्कर
तो बड़ी ही बड़ी ज्यादा मतलब अब उनको बोला, अब हर चीज आज की डेट में ऑनलाइन है, है ना?
हाँ हाँ हाँ
किसी भी कंपनी को ऑनलाइन गूगल की सब्सक्रिप्शन लेनी है, ईमेल की सब्सक्रिप्शन लेनी है, कुछ भी लेना है, क्रेडिट कार्ड तो चाहिए।
हम्म हाँ
अब इंडिया में कहते हैं कि दो साल की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री नहीं, क्रेडिट कार्ड नहीं देंगे। तो अब अच्छा, अब जो वहाँ के डेबिट कार्ड इशू हो रहे हैं उसके पीछे नंबर्स नहीं है, मतलब डेबिट कार्ड को ऑनलाइन यूज नहीं कर सकते, कंपनी को आप क्रेडिट कार्ड दे नहीं रही हो, तो अब हम क्या करें?
हाँ हाँ हाँ
यूपीआई कंपनी में कॉर्पोरेट अकाउंट्स में यूपीआई है नहीं, मतलब how do you, मतलब आपने आपने एक तरह से गर्दन भी पकड़ ली और उसके बाद आप कह रहे हो कि भागो कैसे?
बिल्कुल मैं बोलूँ ना कि देखो हाँ।
और वर्सेस कनाडा,
इसीलिए मैं बोलता हूँ कि बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने अपनी आरएम को फ़ोन किया जो मेरी यहाँ पे बैंक में आरएम है।
हम्म हाँ
अब मानोगे नहीं, मैंने उसको फ़ोन किया और मैंने पहले यहीं पे वुडस्टॉक में गया, मैंने कहा मैं जाके बैंक अकाउंट खुलाता हूँ।
हम्म
मैं गया उनके पास, मैंने कहा बैंक अकाउंट कहते हैं आपको ना अपॉइंटमेंट लेके आना पड़ेगा तीन चार दिन बाद।
हम्म हम्म
मैंने कुछ नहीं किया, वापस आके मैंने अपने आरएम को ईमेल डाला।
हम्म
उसका आधे घंटे बाद मुझे ईमेल आया, कहती साहिल आपका अकाउंट ओपन है, मैंने आपको अग्रीमेंट भेज दिया, kindly sign it and send it back.
हम्म हाँ वही तो है।
मैंने अच्छा, मैंने उसको बोला, मैंने कहा do you want me to print it and sign? कहती नहीं नहीं, just just write your name in that section और मुझे वापस भेज दो, आपका अकाउंट ओपन है।
हम्म हम्म हम्म
नेक्स्ट हाफ एन आवर बाद उसने मुझे कहा मैंने आपको दस फ्री चेक इशू कर दिए हैं और मैंने आपका अकाउंट खोल दिया, आप you can go and start doing your trans. मतलब ईज देखो, मैं एक घंटे के अंदर I had an operational bank account, सब कुछ था मेरे पास करने के लिए और क्रेडिट कार्ड ऑन द वे मेरे बिना मांगे।
हाँ, नहीं हाँ हम्म हाँ हाँ हाँ
एंड देन इंडिया में मैंने दुनिया भर की चीजें कर दी, अभी तक मेरे पास ऑन बोर्डिंग नहीं हुई।
हाँ नहीं बिल्कुल सेम मेरा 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 भी है।
और फिर लोग और फिर नॉर्मली कहते हैं कि यार why do you say bad about it, मतलब हमें लाइक ऑपरेशनल अगर हिकअप्स हैं किसी चीज़ को करने में तो है ना, मतलब एक्सेप्ट द ट्रुथ कि अगर कहीं पे कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो people should look into it, मतलब कि आपको इस चीज़ को फिक्स करना है, है ना।
हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो
बिल्कुल बिल्कुल, मतलब ये तो चीज़ है ही। अब मैं मेरा भी एक एग्जाम्पल बताता ना, मैं भी मेरा पीएफ मैंने जब इंडिया में जॉब की तो मैंने निकाला नहीं कभी, तो आज तक वो अटका ही हुआ है, तो वो वो निकल ही नहीं रहा।
ओहो, पीएफ की तो कहानी बड़ी खतरनाक। <laughs> अरे लाखों रुपए रुके हुए मेरे पीएफ में।
<laughs> पता नहीं है वो वो निकलता नहीं, कब निकलता वही पता नहीं है।
<laughs>
और लेकिन मैं आप जो बोल रहे हो ना बिल्कुल सही चीज़ है, और बहुत नेचुरल चीज़ भी है। इसके लिए ना किसी मतलब ये आई थिंक ये डिफरेंस ना इंडिया वर्सेस कनाडा नहीं, किसी भी डेवलपिंग कंट्री, एक कंट्री भी ना कंपनी जैसी होती है, और एक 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 डेवलप्ड कंट्री होता है जो एक मोर मेच्योर कंपनी होती है जो बहुत सारे बिजनेस में। तो डिफरेंस सिर्फ मुझे जो लगता है वो ये है प्रोसेस का। एक बोलते हैं ना कोई भी कंट्री परफेक्ट नहीं होता, वो एक पिक्चर आई थी उसमें बोलता है कि उसको बनाना पड़ता है, बना रहे थे कैसे हम लोग, बेटर गवर्नेंस से, अब बेटर प्रोसेस से। तो जैसे ये है कि आप एक समझ लीजिए आपने एक प्रोसेस बनाया कि यार ये कैसे होगा, राशन कैसे बटेगा या या ये कार्ड कैसे बटेगा, तो वो प्रोसेस में आप फ्लो फ्लोट करते हो, उस वर्क फ्लो में आप आते हो तो, तो आपका काम हो जाना चाहिए, आपको पता किसे मिलना है। लेकिन कुछ नया चीज़ आ गया, अब मान लो डिजिटल करेंसी आ गई, बिटकॉइन, अब यार ये कैसे करें, अब उसके लिए ना फंड है ना कुछ है ना हमने सोचा है। अब India is a developing country, उसको बहुत सारी बेसिक चीज़ों पे भी ध्यान देना है।
हम्म
अभी तो आपका ये आ गया आधार कार्ड आ गया, पहले तो ये भी नहीं था।
हम्म
आप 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 देख लो, हमारा ये भी नहीं है कि आप इंश्योरेंस का कुछ सब एक, एक सिंगल प्लेटफॉर्म नहीं है। आप गाड़ी यहाँ आज ठोक दो, कल दूसरी इंश्योरेंस वाले दे दो, उसको आज उसका रिकॉर्ड नहीं है, आप तो एक फ्रेश केस हो। यहाँ पे ऐसा देख लो आप, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे सब डेटा शेयर होता है।
यहाँ पे नहीं है ऐसा।
तो क्योंकि देखो ये भी एक रीज़न है आप यहाँ पे, क्योंकि देखो कंट्री जो है अपनी स्पीड से चलता है, आप उसे बेटर बना सकते हो, बट आपको अपनी पूरी लाइफ डेडिकेट करनी पड़ेगी उसके लिए, है ना।
हम्म हम्म
आप शायद इतना सा डिफरेंस कर पाओ, अनलेस अनटिल आप महात्मा गांधी या भगत सिंह हो तो अलग चीज़ है। But Canada is already a developed country, तो आपको, आप अगर यहाँ मूव जाते हो तो you are already a part of a highly like no high speed moving system, और जहाँ जिनका ऑलरेडी प्रोसेस है, जिनका इतना फंड है कि वो लोग दो मिनट में से एक लोन नया ले आते हैं, कुछ ऐसा कर देते हैं जिनको अपने अपोजिशन के बारे में इतना सोचना नहीं पड़ता कि नहीं यार ये तो करना है तो करना ही है।
जैसे कि आज मैंने टैक्स बेनिफिट लिया डेंटल वाला, मैं मैंने पंद्रह मिनट में अप्रूव कराया और अप्रूव कहते हैं कि यू विल गेट इट और
बिल्कुल हाँ हाँ वही तो यहाँ पे तो मैं कह रहा हूँ कि इंडिया बाय डिजाइन ऐसा है, हो सकता है कि लाइक बीस तीस साल बाद, लेकिन अच्छा प्रोग्रेस कर रहा है मैं तो मतलब बीस तीस साल बाद हो सकता है कि इंडिया में भी ऐसे ही सिस्टम आ जाए, ज़्यादा मतलब बजट्स बढ़ जाए। अभी अगर आप देखें तो एक छोटा एग्जाम्पल और है कि अगर आप देखें कि बाय इकोनॉमी हम बोलते हैं ना, हम वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गए हैं यूएस और चाइना के बाद शायद, लेकिन आप पर कैपिटा इनकम देखेंगे तो शायद बहुत ही कम है, मतलब बहुत कम पर आई नो कि लाइक हज़ार डॉलर या बारह सौ डॉलर भी नहीं है शायद, जबकि यूएस और कनाडा की लाइक कनाडा की मैं देखा था फोर्टी थाउजेंड डॉलर से, तो कहाँ डिफरेंस है, कहाँ बारह सौ डॉलर और कहाँ फोर्टी थाउजेंड डॉलर।
हम्म करेक्ट okay हम्म हम्म और forty thousand
और ये कोई ऐसे लोगों का कंपेरिजन नहीं है जो बहुत ही एग्जीक्यूटिव है, बहुत ही नॉर्मल क्लास के लोग कैसे लाइफ जीते हैं।
this is population, yes correct.
तो तो हमारा वो जो है, अब गवर्नमेंट किसको फीड करेगी, गवर्नमेंट को सबको देखना है, तो ये गवर्नमेंट ना गवर्नमेंट की गलती है, हाँ बाय डिजाइन ही वही बाय डिजाइन ऐसा है, मतलब इसमें आप कुछ नहीं कर सकते, या तो आप मतलब आप अपने चीजें सुधार, सुधार सकते हो, but then you are in a balloon in around like no that whole situation right तो अगर आप मैं <laughs> फिर अगर आपको बड़ा यहाँ पे हो तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है राइट तो वो सारा क्लटर खत्म है कहीं जॉब देख लो शुरू के साल struggle then you are peaceful कि आपने तो जॉब कर ली है।
Load बहुत है ना, 130 करोड़, 130 करोड़ है तो बाय डिफॉल्ट ऑब्वियसली। hmm हम्म।
आप कुछ भी करो मतलब यहाँ पे ये अच्छी चीज़ है कि इंडिया में एक जो सोफिस्टिकेशन है एक एक हाई क्लास एग्जीक्यूटिव का वो शायद एक मजदूर नहीं ले सकता।
हम्म।
बट यहाँ पे अगर आप आप खाली ड्राई वॉल भी लगाते हो या ड्राई वॉल मतलब ये क्या हाँ यहाँ पे ये सीमेंट की नहीं होती खाली ड्राई मतलब गत्ते की होती हैं।
जिसने मेरी बेसमेंट बनाई है। हाँ हाँ।
तो इनके पीछे लकड़ी अलग होती है। तो अगर आप <clears throat> ये भी एक जॉब है ड्राइवर लगाने का। अगर आप सिर्फ़ ये लगाते हो ये यहाँ पे पॉट्स लगाते हो तो भी आप एक रिस्पेक्टेबल लाइफ स्टाइल जी सकते हो आप घर ले सकते हो और आप नई गाड़ी ले सकते हो नई गाड़ी और वही बड़ी गाड़ी।
पैसा यस। हम्म। और ऐसा भी हो सकता है कि आप हमसे भी ज़्यादा कमा सकते हो।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ।
तो कैश में करते हैं आप बहुत सारे लोग।
यहाँ बहुत यहाँ पे करते हैं तो ऐसी बात नहीं है चोरी पूरी करते हैं।
तो हाँ तो कुछ मतलब कुछ भी डिफरेंस नहीं है।
हम्म।
ये आपके ऊपर है कि आप क्या करना चाहते हो। तो उस मामले में ना आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी ऊपर हो जाता है कि यार कि मैं क्या चाहूँ, पैसा सब में बराबर है।
हम्म।
आप मेहनत करो, आप अच्छी अच्छी ड्राइवर लगाओ, आप अच्छे अच्छे मकान बनाओ और प्लम्बिंग करना प्लम्बिंग करो, ड्राइविंग करना ड्राइविंग करो, या आपको आईटी में करना आप आईटी में करो।
हम्म।
और गवर्नमेंट सपोर्ट करती है आपको, गवर्नमेंट आपको सब्सिडाइज कोर्सेज देती है, आपको हेल्प करती है जॉब पाने के लिए। तो और मतलब काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, मतलब आप वो वो सब कर सकते हो। बट वही है कि इंडिया, लेकिन मैं बोलूँ कि अगर आप आईटी में हो इंडिया में और आप कमा रहे हो अच्छा, तो फिर आपको सोचना चाहिए कि आपकी प्रायोरिटीज़ क्या, अगर आपकी फैमिली है या वो है तो आप कब आना चाहते हो, वो सब आप थोड़ा देखो, क्योंकि आईटी वालों के लिए वहाँ भी इतना बुरा नहीं है, यहाँ भी इतना बुरा नहीं है।
हम्म। Then थोड़ा देखो। हम्म। अच्छा आपके काफ़ी सारे दोस्त हैं जो लोग आईटी में ही काम करते हैं जैसे मैं मिला था अगले दिन।
हम्म।
तो अम, उन लोगों का क्या फीडबैक है? मतलब उसमें से काफ़ी सारे इंडिया से भी और यूएस से भी है मेरे ख्याल से ना?
हाँ हाँ।
तो कलेक्टिवली जब आईटी वाले इकट्ठे होते हैं और जब अपने you know जब अपने प्रोजेक्ट्स पे बात करते हैं जो भी टेक्नोलॉजी या वट तो क्या फीडबैक रहता है उनका कि क्या डिफरेंस हुआ यूएस से यहाँ पे आके और क्या हुआ?
हम्म। हम्म। ज़्यादातर तो लोग लाइक थोड़ा सा ऐसा रहता है कि यार कि टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं, बिकॉज़ और मुझे ऐसा लगता है कि हम हमें उस फीडबैक को खासकर उसके लिए, बिकॉज़ आपका सब चीज़ अराउंड इमिग्रेशन है, उसको उनके फीडबैक को इतना कंसिडर करना भी नहीं चाहिए, because US is just one and you cannot get into US right that easily unless somebody is like filing L1 H1 वो भी जो भी है।
हाँ। okay. correct. करेक्ट।
और कनाडा तो सब लाइक ओपन आर्म्स के साथ सबको ले रहा है, तो आपको ये कंट्री ज़्यादा प्यार दे रहा है तो आप यहाँ पे क्यों नहीं रह सकते? मतलब अच्छे थोड़ा बहुत पैसा कम है चलेगा, लेकिन आप अगर किसी ऐसे बंदे से पूछोगे जो यूएस से आ रहा है तो ही इज़ ऑलरेडी स्पॉइल्ड, तो उसको तो पहले से ही चांदी के चम्मच में और सब आइसक्रीम मिल रही है, तो वो क्यों खाने लगा इधर दलिया? तो मतलब दलिया तो नहीं बोलूंगा, but it's a very bad example, but थोड़ा सा कम है, मीठा है, मतलब ये बोलूंगा।
करेक्ट। थोड़ा कम मीठा है।
हाँ, तो उनको ज़्यादा पैसे मिल रहे थे, सब कुछ था। अब थोड़ा सा उनको मतलब ऐसा लगता है यार, यार ये क्या है, और वहाँ पे टैक्सेस बहुत कम है, बहुत कम टैक्सेस है, यहाँ पे टैक्सेस बहुत ज़्यादा है, तो उनको लगता है यार हमारा तो कुछ बच ही नहीं रहा है।
हम्म।
But if they compare their life, if they would have came from like India directly, then उनको बहुत अच्छा लगेगा, उनको लगेगा अरे वाह यार ये क्या है।
जब वहाँ पे रहने ही नहीं दे रहे तो फिर क्या करें? देखो यूएस के बारे में आप जितना भी अच्छा बोल लो या व्हाटएवर, अल्टीमेट सच्चाई तो यही है ना, वो तो रहने नहीं दे रहे वहां पे, तो फिर उसके बारे में अच्छा फील करके आप कर भी क्या लोगे?
हम्म। हाँ नहीं रहने दे रहे, कर भी क्या लोगे, राइट। आपकी, आपके पास मारुति है और दूसरे बगल पड़ोसी की मर्सिडीज है, वो मर्सिडीज तो उसी की है, राइट, उसे देख देख के कोई फायदा नहीं है।
हाँ, आप कुछ नहीं कर सकते उसमें।
हाँ, आप, आप टाइम पे आपकी कार ही आपको काम आने वाली है, राइट। तो उसके सोच सोच के आपको क्या करना है, राइट।
करेक्ट।
हाँ, किसी दिन आप सिटीजन बन गए और आपको आपने ऐसे कुछ शुरू किया, वहाँ की कंसल्टिंग कंपनी से कुछ कर लिया कोऑर्डिनेट, वहाँ आप चले गए, वो एक अलग चीज़ है। बट पता नहीं, मुझे लगता है इसकी वर्थ नहीं है।
<laughs> अच्छा, ऑन अ पर्सनल फ्रंट मैंने आपको देखा है कि अब जैसे मैं बिजनेस में हूँ, आप जॉब में हो, <clears throat> मैंने आपको देखा है कि आप ट्रैकिंग भी करते हो, फिशिंग भी करते हो, बोटिंग भी करते हो, अपने घर के अंदर कंस्ट्रक्शन भी करते हो, आप, आप नए नए प्रोजेक्ट भी छेड़ते हो, आप बिटकॉइन माइनिंग भी करते हो, मतलब टन्स ऑफ, अब मेरे को लग रहा है मैं आधी चीज़ें तो मैं कैलकुलेट नहीं, फोटोग्राफी भी करते हो, सब कुछ करते हो, राइट?
<laughs> हम्म, हम्म, हाँ, कभी कभी। हम्म, हम्म, हाँ, hmm, हम्म, हम्म,
एंड देन आप जॉब भी करते हो and you earning well, right? आपने यहाँ पे आके घर भी खरीदा, तो इतना work life balance easily maintain हो जाता है क्या? ये सच है? अगर कोई करना चाहे, मतलब थोड़ा सा बताओ, like how about work life balance?
हम्म। I mean, see, मतलब मेरा एक फंडा एक ही है कि यार be curious all the time, that makes you like young and alive when you are living the life. तो बिकॉज, uh, अब मैं कुछ काम करूँ, स्ट्रेस बहुत होता है, लाइक फाइव सिक्स ओ क्लॉक हम लोग बंद करते हैं, तो फिर उसका कभी शाम को ऑफ, लाइक ऑफ शोर की कॉल भी होती है। बट उसके बाद हम क्या कर सकते हैं, क्रिप कर सकते हैं कि यार, कि यार कितना काम का प्रेशर है, और, uh, टाइम नहीं निकलता ऐसे। मतलब जब मैं कनाडा यहाँ से तीन चार साल पहले आया था तो मुझे पता नहीं मैं कनाडा कितने साल पहले आया था, मुझे लग रहा था मैं कल दो तीन महीने पहले ही आया था। ऐसे ही शायद उस समय साठ का हो जाऊँ, सत्तर का हो जाऊँ, फिर लगे कि अरे तो या तो हम वापस जा सकते हैं कि यार, यार ये वो ऐसा है, वो वैसा है, वो ऐसा है, या आप अपना काम करो और आप देखो कि आपको खुशी कहाँ मिलती है, राइट।
हम्म,
और, और अगर आपको अंदर से मोटिवेशन है ना कोई चीज़ करने का, तो आपको ना वो स्ट्रेस नहीं लगता फिर। तो आपको लगता है यार ये तो बढ़िया चीज़ है, यार ये, ये क्या चीज़ है यार, ये इसको ऐसा करते हैं, उसको ऐसा करते हैं। मुझे तो कुछ भी नहीं पता था जब मैं यहाँ पे आया था। और यूएस इंडिया में भी थोड़ा मेरा ऐसा था, लेकिन वहाँ पे आपके हर चीज़ लिमिटेड है, सिर्फ पैसा ही नहीं, मतलब आप उन चीज़ को लोगे कैसे, आपके पास कोई तो आसपास होना चाहिए ना जो ऐसा कर रहा हो। तो आपको लगेगा यार ये स्कीइंग ऐसे करते हैं, वो यार ये ऐसे करते हैं, है ना। तो आपको लगेगा कि हाँ यार अब यहाँ पे क्या है, आपको स्कीइंग सीखनी है, सीख ली, चलो अब चलते हैं यहाँ ब्लू माउंटेन्स, वहाँ पे हज़ारों लोग कर रहे हैं और खूब इंजॉय कर रहे हैं और मज़ा भी आ रहा है, तो यार चलो यार दोबारा आते हैं, है ना।
हम्म, हम्म,
तो आपने कहा यार चलो यार ये ड्रोन क्या चीज़ है, चलो यार सस्ता मिल रहा है, लाइक यार ये कंपोनेंट लिया, वो कंपोनेंट लिया, अब फिर उसकी फ्लाइट, फिर आपने देखा यार उसका तो, लाइक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है खुद का, उसके फर्मवेयर होता है, उसका हार्डवेयर की सोल्डरिंग करो, मोटर लगाओ, ये लगाओ, वो लगाओ, तो मतलब जो भी चीज़ है। तो फिर और ये चीज़ है, ऐसा नहीं कि मैंने, मैंने सोचा कि यार मैं ऐसा करूंगा तो मैंने कर लिया, ऐसा नहीं है। मतलब स्कीइंग तो मैंने ऐसे ना फेसबुक पे ऐड देखा था मार्केट प्लेस पे, उन वो स्कीइंग वालों का ऐड था कि यार सिक्सटी डॉलर्स में आप स्कीइंग भी करो, आपका इक्विपमेंट्स भी है।
हाँ,
तो मैं ऐसे जीन्स पैंट पहन के ऐसे चला गया था, मैं कहा पता करके आते हैं, अपनी वाइफ को बोला था मैं, उस टाइम में शायद मेरी डॉटर भी नहीं हुई थी, तो मैं ऐसे ही पता करने गए थे।
हम्म,
वो, वो मैंने बोला कि यार तो फिर कैसे ऐसे, तो उन्होंने बोला हाँ सिक्सटी डॉलर दो आप कर लो। मैं हाँ चलो कर लेते हैं फिर।
हम्म,
तो वो हम तो ग्लव्स होते ही बस जीन्स की पैंट थी, तो लेकिन मेरा कुछ था भी नहीं गियर वेयर, तो वो मैं सिखा, एक घंटा सिखा, तो मैं कहा अगर ठंडा लगेगा तो मैं आ जाऊंगा वापस, नहीं तो करके देख लेते हैं।
हाँ, हाँ,
तो मुझे अच्छा लगा। अगली बार मैं फिर मैंने सारे इक्विपमेंट लिए और फिर उसके बाद मैं, मैं चला गया।
हाँ,
तो ऐसे ऐसे करके मैंने गिर, बहुत बार गिरा मैं।
हाँ।
तो मैं ऑफिस से डायरेक्ट चले जाता तो एक दो हफ्ते में फिर ऐसे गिर गिरा के सीख गया। तो उसके बाद फिर अब हर जब साल होता है तो मैं चार पाँच चार पाँच बार या जितने बार भी होता है कर लेता हूँ।
हाँ।
तो सीजन वाइज अगर सब गर्मी आ गई क्या करेंगे राइट हाँ तो अभी ट्रैकिंग तो क्या ट्रैकिंग करते करते बोर हो गए तो चलो ट्रैकिंग भी कर लेते हैं और जो एक स्पॉट फेवरेट स्पॉट है आपका वहाँ पे आके फिशिंग रॉड ले आओ फिशिंग वहाँ पे आके फिश कर लेते हैं।
फिशिंग करेंगे।
तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ हो जाती है राइट तो अगर आप सिर्फ एक ही चीज़ को टारगेट करो अब ये देखो कि यार वहाँ कैसे कर सकते हैं तो मतलब हाँ और आप लेयर में करो ना लेयर में करो।
करेक्ट। तो टाइम निकल आता है। कहने का मतलब ये है कि वीकेंड्स आपके पास अवेलेबल है।
लाइक आप आप ये आपको लगे यार यार ये चीज़ अच्छी है पेंटिंग कर लेते हैं। तो अब आप ये स्विमिंग जैसा है आपने एक बार सीख लिया तो आप नेक्स्ट टाइम नहीं बोलोगे। नेक्स्ट टाइम कोई और बोलेगा ना यार ये स्कीइंग करते हैं आपको हाँ आपको पता है कैसे मूव करने हैं या आपको कुछ फिशिंग करनी है आपको पता है कि फिशिंग कैसे होती है कि उसके बेसिक्स चीज़ें क्या होती हैं। तो और ऊपर से फिर ऐसे ऐसे करते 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 आप लेयर पे लेयर लेयर पे लेयर बनाते जाते हो।
हम्म।
तो आप फिर आप फिर आपको लगता है हाँ अब आप फिर आपको कोई बोलता है चल यार ये कर लेते हैं हाँ यार चल कर लेते हैं वो कर लेते हैं हाँ चलो कर तो ये बहुत आपको हेल्प करता है कनाडा में बिकॉज आपके कनाडा में आपके वो दोस्त नहीं जो इंडिया में थे तो आपके यहाँ नए दोस्त बनते हैं है ना।
हम्म। नए दोस्त बनाते हैं।
जैसे आपकी हॉबी मान लो एग्जांपल लेना फिशिंग है और, और मुझे थोड़ी बहुत आती है तो हमें आप जल्दी कनेक्ट कर सकते हो चलो यार वहाँ चल लेते हैं। और जगह जगह मूव करते रहते हो तो आपको अलग अलग टाइप के लोग मिलते हैं तो किसी का कुछ होता है किसी को तो अगर आप एक बोलते हैं ना अडेप्टेबल पर्सन हो तो आप जल्दी आप लाइक लोगों से कनेक्ट कर सकते हो इन चीज़ों लेके।
हम्म। करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
तो ये चीज़ें मतलब <laughs> ऐसी है मतलब
तो ज़्यादा अच्छा तो काम पे प्रेशर कितना है आपके पास? मतलब अ, अगर हम एक नॉर्मल जॉब की बात करें है ना तो इंडिया से कम है।
मतलब इंडिया से कम है। हाँ, इंडिया में कैसा होता है कि वहाँ पे आप मतलब यहाँ पे भी ऐसा होता है कि आप ऑन साइट पे काम कर रहे हो तो आप डायरेक्ट क्लाइंट से इंटरेक्ट कर रहे हो कुछ इसमें ऐसा कुछ लेयर नहीं जो हिडन है तो आप कर रहे हो आपने काम डिलीवर कर दिया दैट्स ओके थोड़ा बहुत ऑफशोर से कॉल होगी दैट्स फाइन.
हम्म।
अब इंडिया में क्या होता है कि कुछ वहाँ अलग ही चल रहा है ऑफशोर वाले क्लाइंट से अलग डील कर रहे हैं वो हमें कुछ बताने बोलते हैं ना चाइनीज विस्पर बोलते हैं ना कि वो वहाँ से वहाँ से वो हमारे तक कुछ अलग ही आता है।
करेक्ट।
और फिर कभी कभी क्या होता है कंपनी कुछ रिस्क भी लेती है कभी वो वो उसका कुछ प्री सेल्स में कुछ चल रहा होता है तो यार वहाँ भी कुछ सपोर्ट देना है। अब वहाँ भी आपको आठ घंटे देने हैं उसके बाद ये प्री सेल्स वाला भी चलना है उसके बाद कुछ छोटा मोटा कोई छुट्टी पे गया तो यार उसका भी फिल इन करना है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है।
हम्म।
तो और ये कल्चर ये कल्चर है इंडिया का बिकॉज सबको ज़्यादा काम करना है बिकॉज सबको ज़्यादा अप्रेजल चाहिए या अप्रेजल नहीं चाहिए भी चाहिए तो नॉलेज चाहिए at least good enough to switch है ना तो वो सब चाहिए।
नॉलेज है। correct.
तो लेकिन उस वो हम देखते हैं कि यार ये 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 लूप ना ख़त्म ही नहीं होता।
हम्म।
आप चाहे दो साल का एक्सपीरियंस हो चाहे पंद्रह साल का एक्सपीरियंस चाहे बीस साल का एक्सपीरियंस हो अब ये लूप ही खत्म नहीं होता कि सुबह जाओ शाम को आने वाला है ही नहीं।
हम्म।
क्योंकि अगर आप बोलते आप अगर ऑड बन जाओगे तो बाकी तो वैसे ही है ना तो फिर आप ऑड बन जाओगे तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा फिर।
मुझे याद है जब मैं पीएसयू में काम करता था।
हम्म।
तो मैं शुरू से मेरे को आदत थी मैं स्टार्टअप वगैरह से भी आया था तो वहाँ पे तो हम लंबा काम करते थे।
हम्म।
बट मुझे लगा कि चलो अब थोड़ा सा you know relax environment में जा रहे हैं तो हम नाइन टू फाइव जॉब करेंगे और अपना घर चल लेंगे।
हम्म। हम्म।
जब मैं पाँच बजे हुआ तो ऑब्वियसली पाँच बजे के बाद बंदा बैठा मैं देख रहा हूँ सब लोग बैठे हुए बैठा रहा मैं चलो है ना? साढ़े पाँच बजे मैं साढ़े पाँच बजे फाइनली मैंने कहा कोई तो खड़ा नहीं हो रहा अब तो मैं जा रहा हूँ।
हाँ।
एंड वो एक फ्लोर था एज इन लाइक सौ लोग डेढ़ सौ लोग एक ही फ्लोर पे बैठे हुए एंड then सामने हमारे केबिन से जितने भी सीनियर्स थे तो वहाँ पे ये ब्यूरोक्रेसी और ये जो कल्चर सीनियर जूनियर बहुत ज़्यादा है।
हाँ। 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 हाँ।
तो मैं फाइनली खड़ा हुआ मैंने अपना बैग उठाया चल दिया और मैं नेक्स्ट मॉर्निंग आया तो मतलब बिल्कुल ही कैफेटेरिया के अंदर मेरे को दो चार लोग घेर के बैठ गए।
हाँ।
तू भाई कल जल्दी चला गया था और पीछे से ये बात हो रही थी फिर रात को इतने बजे उसने बुला लिया मैनेजर ने बुला लिया फिर बात हो रही थी फिर बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हो रही थी।
हाँ। हाँ।
मैंने कहा अच्छा तुम लोग कितने बजे गए थे?
हाँ।
हम रात को क्या साढ़े आठ बजे गए थे।
हाँ।
मैंने कहा सुबह के आए हुए रात को साढ़े आठ नौ बजे तो मतलब how do you manage इतना कैसे कर सकते हो तुम काम यार?
हाँ। हाँ।
This not a startup इतना तो काम ही नहीं तुम्हारे पास।
हाँ।
बारह से लेके पाँच बजे तक तुमने कुछ नहीं किया। अचानक से तुम्हें शाम को साढ़े छह बजे याद आया कि तुम्हें काम करना है।
हम्म।
Office is already over by five why do have such such a toxic culture ज़रूरत नहीं है इस चीज़ की है ना?
hmm. hmm. नहीं है ज़रूरत है सही बात है।
और काम करने वाले वैसे ही तुम लोगों ने सब कुछ आउटसोर्स कर रखा है। आधा टीसीएस काम कर रहा है बाकी बच्चा को सब मैकेंजी कर रहा है कहीं डेलॉइट प्लग इन कर रखा है।
हाँ।
तुम क्या कर रहे हो?
हाँ सही बात है।
कुछ भी नहीं कर रहे है ना?
हाँ।
सिर्फ़ प्रोवाइडिंग सिर्फ़ प्रोवाइडिंग इनपुट्स
वो एक है ना कि काम मत कर काम का ज़िक्र कर और ज़िक्र ना हो तो काम की फ़िक्र कर। तो तो ये ये तो ये तो माननी पड़ेगा बहुत ज़्यादा है।
तो यहाँ पे ऐसा नहीं है ना?
नहीं यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट है बट मेरे को ऐसा नहीं लगा। मतलब बहुत सारे लोगों को होता है मैं मैं ऐसे हंड्रेड परसेंट एलिमिनेट नहीं करता इसकी चांसेस की नहीं होंगे। हो सकता है कोई कहीं कोई पॉकेट में कहीं ना कुछ आदमी स्ट्रगल कर रहा हो।
ओके
बट बट मेरे को ऐसा नहीं लगा। मतलब और अगर आपको लगता भी है तो आप uh, मतलब यहाँ पे ऐसा कल्चर ही नहीं है।
ओके
बिकॉज़ uh, सभी लोग यहाँ पे अपने लाइफ जीना चाहते हैं। तो मतलब मुझे ऐसा लगता नहीं कोई अगर अनलेस अनटिल आपका एक्चुअल काम पेंडिंग हो आपका डिलीवरी हो तो एवरीबडी will get together कि यार no all hand on hands on table कि यार चलो ठीक है क्या है क्या नहीं है ये करना है वो करना है then ये नहीं फिगर आउट बट ये रेगुलर जो चीज़ होती है ना ये ये लाइफ स्टाइल जब ये कल्चर जब बन जाता है ना ये ऐसी चीज़ तो मैंने नहीं देखी यहाँ पे कि आपको मतलब खूनी चूस ले मतलब ऐसे। मतलब हमने भी ऐसे बहुत सारी मतलब ना स्लीपलेस नाइट निकाली है जब नया कुछ प्रोजेक्ट शुरू होता है कि हम बातें कर रहे हैं like no like no hundred thousand dollar two hundred thousand dollar और हम ऑफ़िस से छुट्टे ढाई बजे खाने के लिए भी कुछ नहीं है।
हाँ।
तो फिर वो रेलवे स्टेशन जाके ना वो वड़ा पाव वगैरह खा के हम वो पेप्सी पी के फिर घर को <laughs> ऐसा में हमने भी बहुत मतलब टाइम निकाला है।
घर को जाएँगे।
और मेरे को लगता है आईटी में ना ये बहुत आईटी में क्या मैं सिर्फ़ आईटी नहीं बोलता बहुत सारे लोगों की यही स्टोरी है इंडिया में बहुत सारे लोगों की यही स्टोरी है। तो ऐसे ही है अब वहाँ पे क्या कर सकते हैं आप? मतलब
नहीं ठीक है, हर एक जगह का अपना कल्चर होता है काम करने का, बट मेरे हिसाब से if we can improve on it why not, and and it may take time to improve, but ठीक है, uh, कोई कोई बड़ी बात नहीं।
हाँ। हाँ। हाँ मतलब मेरा अप्रोच यही है कि यार मतलब आप इम्प्रूव कर सकते हो but there are risk in improvement and that whole thing but आपके ऊपर भी कोई है आपको ऑर्गेनाइजेशन का भी सपोर्ट चाहिए और बाकी नीचे वाले तो सपोर्ट मांग ही रहे हैं ऑलरेडी <laughs> कि वो कह रहे तो कह ही रहे हमें जाना है।
हाँ हाँ हाँ, वो तुमसे पह, वो, <clears throat> वो तुमसे पहले घर जाने को तैयार खड़े हैं।
हाँ तैयार है तैयार है। लेकिन वो है कि कि ये चीज़ों का ना ये सब मानते सब कुछ है। हर आदमी को पता है कि सही क्या चीज़ होती है। हर आदमी को पता है कि सुबह पाँच बजे उठना सेहत के लिए सही है। हर आदमी को पता है कि ठंडे पानी से ही नहाना चाहिए।
हाँ,
बट कितने लोग करते हैं उस चीज़ को?
correct
कौन करेगा? तो ये यही फ़र्क है बस।
करेक्ट
मतलब ये जानना कि सही है और ये करना कि ये सही है तो इसमें बहुत ज़मीन डिफरेंस है।
correct करेक्ट. जॉब ढूंढने के लिए आपको, आप कहते हो कि रेफरल बेस्ट है, क्या कोई और तरीका है जो हम इस चीज़ को बाईपास कर सकते हैं?
हाँ रेफरल यहाँ पे बहुत चलता है। हाँ। आप ना देखो कि अब ये मत देखो कि यार कि कि मेरे को पैसा कमाना है।
ओके,
ये मत सोचो। ये सोचो कि यार कि मेरे को ना अभी पहले ना मार्केट रिसर्च करो कि सबसे नीश स्किल कौन सी है और सबसे नई कौन सी है। ठीक है तो उस चीज़ में ना आपको कंपटीशन बहुत ईजी हो जाता है। जैसे आपको लगेगा कोई कोई जैसे आईटी की बात में एग्जांपल मतलब वही कहूँगा मैं तो। जैसे आईटी में नई नई लैंग्वेज आती है, जैसे और बहुत सारी जो लैंग्वेज है ना वो स्टेपल लैंग्वेजेस हैं कि यार ये आपने कर ली ना तो ये तो आपका होना ही होना है, ठीक है?
ब्रेड एंड बटर हो गया,
हाँ ब्रेड एंड बटर जैसे जावा कॉर्पोरेट्स में जावा बहुत फेमस है लाइक चाहे आप इंश्योरेंस ले लो बैंकिंग ले लो बिकॉज वो उन पे उनके सिस्टम बने हुए हैं, अब वो उनसे उनसे चेंज नहीं उनको मिलियन डॉलर खर्च करने पड़ेंगे तो उनको वहाँ पे वो है।
ठीक है। हम्म,
लेकिन जावा का घाटा क्या है कि, कि जावा इतनी वेल स्टैब्लिश है कि उसके धुरंधर वहाँ पहले बैठे तो आप if you are good at it that's fine but हमें अमेजिंग लेकिन जैसे कई चीज़ें होती है ना पैकेजेस आ जाते हैं नए नए जैसे अब जैसे नई चीज़ें जैसे डेवॉप्स आ गया है तो डेवॉप्स में क्या होता है कि आपको इतनी प्रोग्रामिंग नहीं करनी है आपको लगे यार ये कौन करेगा इतनी प्रोग्रामिंग या लॉजिक वॉजिक मेरे को समझ में आता नहीं इतना।
you have to be amazing at it, ठीक है,
आपको सिर्फ कन्फिग्रेशन करनी है सिस्टम्स को समझना है। तो DevOps is something which is very in compare to programming is easier और कई बार होता है प्लेटफॉर्म प्रोग्रामिंग जो कि मुझे लगता है अब काफ़ी निकल के आ रही है और अब काफ़ी निकल के तो नहीं आ रही, काफ़ी साल हो गए।
okay okay,
जैसे अभी एक एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे किसी को प्रोग्रामिंग भी करनी है पर इतनी हार्ड नहीं करनी है है ना?
हाँ,
तो सेल्स फोर्स जैसे एग्जाम्पल है सी आर एम बेस्ड कुछ चीज़ें वो वो कर सकते हैं। या आप ना एक चीज़ पकड़ लो, कोई एक चीज़ पकड़ लो, जैसे फ्रंट एंड पकड़ लो, आपने रिएक्ट पकड़ ली, आपको जॉब मिलेगी मिलेगी, बहुत हाई पेइंग जॉब नहीं मिलेगी पर आपको स्टेबलाइज कर देगी।
स्टेबलाइज जॉब मिलेगी।
हाँ मतलब आपको आप लोग यार हाँ कनाडा आते हुए सेटल हो गया, मुझे जॉब मिल गई। इनकी लिक्विडिटी ज़्यादा है और इन पे कॉन्ट्रैक्टिंग भी अच्छी होती है। अगर आपको नहीं मिले जॉब, अपवर्क डॉट कॉम है, बहुत सारी साइट जहाँ पर कॉन्ट्रैक्टिंग आपकी मिलती है। आप पर आवर चार्ज कर सकते हो, शुरू में कम चार्ज करो, बाद में ज़्यादा कर दो based on like how you deliver. और आज की डेट में नॉलेज जो है ना, सिर्फ अगर उस पर कोई बैरियर है ना, वो आप ही हो।
हम्म
यूट्यूब पे free code camp dot O R G है, वो वहाँ पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स आते हैं, वो पूरा दस दस बारह बारह घंटे का कोर्स समझाते हैं और बिल्कुल इन डिटेल, ठीक है। और फिर आप वो करने लग जाओगे तो आप कुछ यूट्यूब पे सर्च मारोगे तो मतलब आपको एक रुपया नहीं खर्चा करना है, आपको पूरा का पूरा प्रोजेक्ट मिलता है उसमें।
हम्म
तो आप वो करो फॉलो, फिर उसके बाद आपने खुद ही प्रोजेक्ट बनाओ।
हम्म
आपने मतलब सिर्फ छः महीने की मेहनत है, और कोई भी आप बंदा कुछ और आपको आपको आप बोलते हो कि यार मेरे को यार ये समझ में नहीं आता, मेरे को ना डिज़ाइन बड़ा अच्छा था ड्राइंग अच्छी थी यूएक्स डिज़ाइनिंग बहुत अच्छा है फिग्मा अच्छा अडोब एक्सडी है, कुछ मतलब सब कुछ ओपन है और ये सब फ्री फ्री भी है।
फिग्मा आजकल बहुत चल रहा है।
फिग्मा तो फ्री है अडोब एक्सडी में आप कोर्स करोगे तो आठ महीने का आपको लाइसेंस मिल जाता है। तो मतलब अगर हम कहें कि यार मेरे को कुछ नहीं आता तो मतलब जस्ट लाइक एक लैपटॉप चाहिए आपको और इंटरनेट कनेक्शन चाहिए। मुझे लगता है कि इसके अलावा कुछ नहीं।
आप अपने आप को अपग्रेड कर सकते हो।
बिल्कुल कर सकते हो और आपको एक्सपेक्टेशन नहीं है कि मैं जाती दो हज़ार टू हंड्रेड थाउज़ेंड डॉलर्स की मैं जॉब ले लूँगा। आपको आपको लगता है कि मैं सस्टेन हो जाऊँ तो मैं तो सस्टेनिंग अमाउंट होता है। कनाडा में मुझे लगता है कि खुद का मकान नहीं है। अब तो मॉर्गेज बहुत हाई चला गया तो अगर आपको खुद आप किराए पे रहते हो मुझे लगता है सत्तर अस्सी हज़ार रुपये का शुरू में जॉब मिल जाए। सिंगल या फैमिली इनकम में बात कर रहा हूँ आपके बच्चे बच्चे नहीं है आप दो ही हो अकेले आप सत्तर हज़ार तो अच्छी बात है। अगर दो भी हो सत्तर हज़ार मिले तो आपका गुजारा चल जाएगा।
हम्म।
That give you ample time to upgrade and look around कि यार कि क्या है सिचुएशन एनवायरनमेंट कैसा है क्या चलता है क्या नहीं चलता है then you can decide बाकी मैं बोलूँगा कि ये नहीं भी होता है तो और भी चीज़ें हैं।
correct correct
आप ट्रकिंग कर सकते हो आप कॉन्ट्रैक्टिंग कर सकते हो इन जनरल लाइक प्लम्बिंग का लाइसेंस ले सकते हो अगर आपका एक्सपीरियंस है तो।
एक साइड बिजनेस होना बड़ी अच्छी बात है यहाँ पे।
हाँ ऑब्वियसली है। मतलब अगर आप उस आपका लेकिन थोड़ा एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका मन भी होना चाहिए उन चीज़ में राइट करने को तो कोई कुछ भी कर सकता है चाँद पे भी जा सकते हो मतलब अगर चाहो तो।
करेक्ट
मतलब देखिए आपको मन है क्या? बात ये है।
नहीं बट अगर अगर आप साइड बिजनेस भी ज़रूरी नहीं है कि अब आपको कॉन्ट्रैक्टिंग या फिर वो सब ही करना है।
हम्म।
You can get into say IT में ही हो तो आईटी में ही कॉन्ट्रैक्टिंग अलग से कर लो।
हाँ हाँ बिल्कुल।
Say take freelance you know courses और समथिंग कोई भी अगर प्रोग्राम्स ले लो तो बहुत अच्छा है इसके अंदर आप you know side वो कर सकते हो।
हाँ। बहुत अच्छा है। अभी तो बहुत कुछ आ गया। अब तो टूरो आ गया है और अपवर्क आ गया है और एक में एक और एफ़ से कुछ नाम है ना उसका साइट फाइवर आ गया है।
फाइवर
तो ये बहुत अच्छी मतलब आपको तुरंत तुरंत छोटी छोटी जॉब तो ऐसी मिलती है। यूएक्स डिज़ाइनिंग की जॉब या कोई डेवलपमेंट की जॉब माइक्रो सर्विसेज वगैरह की काफ़ी उसमें जॉब्स हैं।
अगर अपना पोर्टफोलियो बना के रखो तो यू कैन तो फॉर स्टूडेंट्स आई थिंक अगर जो स्टूडेंट्स यहाँ पे आते हैं या फिर जो नए लोग भी आते हैं यहाँ पे वो लोग भी काफ़ी अच्छा अपना वो कर सकते हैं इसके अंदर ना?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। हाँ मतलब स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत अच्छा है। उनके पास मेन चीज़ है कि स्टूडेंट का टाइम है।
हम्म।
मतलब उनके पास कोई ऐसा डिपेंडेंसी नहीं है कि यार उनको मतलब या यही करना है, उनके इतने खर्चे बढ़े हुए हैं। मतलब if they find a place which is cheaper to live because यहाँ बहुत सारे हाउसेज हैं ब्रैम्पटन में मिसिसागा में, पता नहीं बहुत सारी जगह हैं किचनर में, जहाँ पे वो लोग लाइक नो एक एक रूम ले सकते हैं like five hundred to six hundred dollars मिल जाता है। खाना भी इतना कोई महंगा नहीं है। तो अगर आप वो छोटा मोटा ग्रॉसरी शॉप भी में भी करते हैं, मैं ले रहा हूँ, या ऊबर ईट्स में भी करते हैं तो they will earn enough to sustain and over the time अगर वो थोड़ा बहुत चार पाँच घंटे करते हैं फिर उसके बाद वो अगर ये करते मैं बताया था ना कि वो यू हॉल के किराए पे लेके अमेज़न की डिलीवरीज कर रहे हैं बच्चे तो मतलब ये ऐसे तो बहुत ऑप्शन है और आप अच्छा अर्न भी करोगे, ऐसा नहीं कि नहीं करोगे बट ओवर द टाइम मतलब अगर आप कोई आईटी कोर्स कुछ कर लो या कुछ कर लो तो आपको काफ़ी हेल्प हो जाती है।
hmm. करेक्ट करेक्ट आप अपग्रेड भी कर लोगे ना खुद को। अपग्रेड भी कर लोगे आप खुद को फाइनली मतलब आपको अपग्रेड करना भी तो ज़रूरी है ना एक लेवल पे आके।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। और ऊपर से जैसे आपने बताया कि इंडिया में इतनी मुश्किल है बिज़नेस सेट करना, यहाँ पे आप कुछ ऐसा कर सकते हो।
हम्म।
लोग कार वॉशिंग का बिजनेस कर रहे हैं खुद के खुद से।
कार डिटेलिंग घर पे आके करते हैं स्टूडेंट्स काफ़ी और हाँ काफ़ी अच्छा काम है उनका कार कार वॉश डिटेल का।
हाँ हाँ कार वॉशिंग डिटेलिंग वही मेरा कहने का मतलब था। हाँ हाँ बहुत अच्छा करते हैं और लॉन ये मूविंग का हाँ स्नो क्लीनिंग का चार पांच स्टूडेंट्स वगैरह मिलके कर देते हैं वो लोग उनके कोई कई रिश्तेदार उनके नाम पे कंपनी खोल देते हैं और वो ज़्यादा है वो डील वही करते हैं।
हाँ। लॉन मोइंग हाँ और हाँ। हाँ। हाँ।
तो ऐसे पोर्शन यहाँ बहुत हैं मतलब आपका दिमाग चलना चाहिए यार यार ये भी कर सकते हैं वो भी कर सकते
मतलब अच्छा इंडिया में अगर आप गाड़ी धोने की कोशिश करो ना पहले तो भगा देगा।
हैं। बिल्कुल।
मतलब इंडिया में मेरे को मालूम है कि हम लोग जहाँ रहते हैं दिल्ली में हमारी गाड़ी जहाँ पे साफ़ करना आता है सोसाइटी में वो दो सौ तीन सौ पर मंथ चार सौ पाँच सौ बस दैट्स इट रुपए नॉट अबाउट डॉलर्स है ना?
हम्म। हाँ। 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 हाँ।
तीन सौ चार सौ रुपये पर मंथ बेचारा thirty days is coming in the morning आके वो गाड़ी साफ कर रहा है।
हाँ।
भले वो ऑब्वियसली पूरे वो पूरे वो तामझाम के साथ नहीं कर रहा मतलब बेचारा ऑब्वियसली अब वो जितना अवेलेबल पानी और वो सब के साथ करेगा बट स्टिल मतलब मेहनत की वैल्यू नहीं है वहाँ पे है ना?
गाड़ी साफ कर रहा है वो सुखा भी रहा है। हाँ। हाँ। नहीं नहीं।
मतलब ह्यूमन लेबर की वैल्यू है नहीं।
ह्यूमन लेबर की भी वैल्यू नहीं है और साथ में आपको जज भी करेंगे आप की कर क्या रहे हो।
करेक्ट
राइट अगर मैं वहाँ पे अपनी कार साफ करने लग जाऊँ तो लोग बोलेंगे यार ये ये क्या कर रहा है?
हाँ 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 वेले हो गए वेले हो गए ना?
जॉब अब चली गई क्या? या कुछ डिमोशन हो गया? हाँ खाली बैठा हो गया कुछ?
हाँ।
तो वहाँ तो जैसे एक थोड़ा सा ये है रॉयल लाइफ की जैसे सुबह काम वाली आ रही है सफाई करने वाली अलग आ रही है खाना बनाने वाली अलग आ रही है और खाने
यहाँ पे मैंने ना <laughs> मैंने ना एक वीडियो बनाई थी तो वीडियो में मैंने एक लाइन बोली मैंने कहा तुम ही अपने छोटू हो।
हाँ हाँ, रामलाल।
हाँ तो बहुत बहुत मजाक हुआ उस पर बट हाँ सच है।
हाँ, अरे वही कह रहा रामलाल।
रामलाल तुम ही हो रामलाल।
वही।
और कहीं नींद नींद में सोते सोते तुमको रामलाल बुला लो तो डरो मत।
हाँ हाँ वही।
तो तुम ही हो रामलाल। बट हाँ ये तो है। और एक और भी मेरे को एक मेरा यहाँ पे क्लाइंट है फ्रेंड है तो उनसे बात हुई।
हम्म।
कहते साहिल मैं ना इंडिया बैठा हूँ तो आ, मैं जा रहा हूँ इंडिया।
हाँ। हाँ।
आते जाने से पहले मेरे को दो दिन पहले मिलने आए।
हाँ।
कहते यार कल रात को ना बड़ी पार्टी करी।
हाँ।
मैंने कहा अच्छा। कहते कल रात को ना ब्लू लेबल पी ये वो मतलब थोड़ा सा ना वो बता रहे कहते ब्लू लेबल पी और ये सब पिया।
हाँ। हम्म।
मैंने कहा सर ब्लू लेबल तो चलो ठीक बात है बट ये बताओ कि ब्लू लेबल के बाद जब बाहर गार्बेज फेंकने गए थे और जब बर्तन धोए तो कैसा लगा?
हाँ। <laughs> तो कैसा
मतलब आठ सौ डॉलर की बोतल तो पी ली आपने बट उसके बाद जो आपने कचरा फेंका और जब आपने बर्तन धोए उसके बारे में कहानी बताओ तब मजा आएगा।
हाँ। कचरा फेंक ले। हाँ हाँ, सही बात है।
तो कहता यार तूने सारा मजा ही खराब कर दिया।
<laughs> नहीं ये तो है।
तो हाँ
ये अगर कोई कनाडा में आता है और वो बोलते हैं ना कि इस चीज के लिए उसे लगता है कि यार सब कुछ वहाँ पे अब होता है तो यहाँ पे ऐसे जो काम होते हैं ना वो खुद ही करने हैं आपको।
ऐसे भी मतलब देखो आई आई थिंक
और आज नहीं कल नहीं हमेशा हमेशा ही करना unless until you are earning million dollar जिसको आप किसी को हायर कर सकते हो।
हमेशा ही करना है करेक्ट। हाँ। मेरे बैकयार्ड में मेरे बैकयार्ड में लीव्स का पहाड़ पड़ा हुआ है इस टाइम है ना?
हाँ।
मैं हर वीकेंड जो भी ट्राई करता हूँ कि चलो इस वीकेंड काम करेंगे इस वीकेंड करेंगे इस वीकेंड उसी वीकेंड बारिश पड़ जाती है या किसी वीकेंड स्नो आ जाती है और बेचारे बाहर से उठा के जा चुके हैं।
हाँ।
और मैं जिस दिन फेंकूँ उस दिन मेरे पड़ोसी मुझे देखेंगे कि बंदा कर क्या रहा है।
हाँ। हाँ।
बट क्या कर सकते हैं मतलब I can't do anything about it.
अ, वही तो कह रहा हूँ आपको आपको सब कुछ खुद ही करना है ये तो है। मतलब अभी मैं बताऊँ ना जब ड्राइवल निकाली थी हमने अराउंड नौ सौ किलो की ड्राइवर निकली थी हमारे घर से और मैं खुद ही नौ सौ किलो तीन बार में फेंक के आया था।
करेक्ट हाँ बताओ।
तो मतलब अब किसको बुलाएं और वो यहाँ पे कोई आने को भी तक हाँ आ, <laughs> वही तो।
और फिर फिशिंग करते हुए लोग बड़े खुश होते हैं, कहते हैं अच्छा फिश तुम तो मजे ले रहे हो ना, फिशिंग कर रहे हो। बोलो नौ सौ किलो के ड्राइवर फेंक के आया हूँ, फिर फिशिंग करने गया।
वही तो। तो ये बहुत मुश्किल है और हर चीज़ आपको सीखनी है ना ये यहाँ भी एक एक नया लाइफ है और ये चीज़ के लिए आपको पहले से ना माइंड मेकअप करना ही पड़ेगा।
करेक्ट
जैसे आपको स्नो क्लीन करनी है तो ये लॉ है। ऐसा नहीं आप सोचो मैं सो जाऊंगा अरे नहीं देख लेंगे कौन है। अगर आपके आपने स्नो क्लीन नहीं करी आपको गिर गया तो आपके पास आएगा। तो यहाँ पे मतलब इंडिया में कोई किसी कोई आपसे नाराज़ होता है ना तो बड़ा प्रोमिनेंटली आपको फीडबैक आता है कि यार कि नाराज़ हूँ मैं तेरे से।
करेक्ट
यहाँ पे ना यहाँ पे एक, एक होता है ना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी समझने वाली बात है कि यार कि नहीं यार ये मैं ऐसा ना करूँ किसी को बुरा लग जाए या किसी को चोट लग सकती है। तो एक ये चीज़ अवेयर हाँ तो दे रिस्पेक्ट ईच अदर तो बट इंडिया में थोड़ा सा आता है कि यार भले ही ऑल स्टॉप साइन पे मैं सबसे लेट में आया हूँ अगर कोई हिल नहीं रहा तो मैं फटाक से निकल जाऊंगा मेरा तेज कार है तो मैं फटाक से निकल जाऊंगा जाओ यार तुम लोग मैं नहीं जा रहा हूँ।
people are aware correct.
यहाँ पे ऐसा नहीं है जो पहले आया हो पहले ही जाएगा मतलब most ninety nine percent time ऐसा होता है। You are ब्रैम्पटन हाँ मैं वही बोलने वाला था ब्रैम्पटन कि ओए।
Brampton में नहीं हो तो। आप ब्रैम्पटन में नहीं रहते तो ऐसा ही रहेगा। <laughs> मैं निकलूंगा।
हाँ मेरे को पहले तो कुछ है लेकिन लेकिन यहाँ पे ये चीज़ नहीं बहुत चलती कि पीपल आर कंसिडरेट कोई है कोई आपको लग रहा है कि यार पीछे जरा आप यहाँ देखोगे वहाँ देखोगे तब निकलोगे।
करेक्ट
छोटी चीज़ में भी कोई गिर गया या कुछ हो गया तो आपने उसको हेल्प करना है। तो ये एक एक सोसाइटी की ना बड़ी सही चीज़ है मतलब यहाँ पे और देख के नहीं करोगे आप। आप ये नहीं देखोगे कि ये किस समाज से आता है या ये कैसा दिखता है। हर आदमी हर के लिए ये रिस्पेक्ट रखता है चीज़ की।
करेक्ट
और इंडिया में थोड़ा सा आप देखोगे यार नहीं अगर ये दिखने में तो लग रहा है कि यार ये सही सा बंदा है तो यार आप थोड़ा सा बात कर लोगे वरना फिर आपका मूड ही बोलेगा कि यार जा यार तू मैं मैं तो बात ही नहीं करता।
हम्म हाँ नहीं थोड़ा सा है वो, बट ठीक है, I think it's worth it.
तो ये चीज़ हम्म
देखो हर कंट्री का कुछ गिव और टेक रहता है, ठीक है।
हाँ
अम, हम लोग तो खैर इंडिया से हैं तो इंडिया तो हम कभी भूल ही नहीं सकते, वो तो इम्पॉसिबल है।
बिल्कुल हाँ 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 <laughs> मैं भी जाने वाला था उधर में।
मैं तो अभी भी इंडिया बहुत जाता हूँ, मैं अभी दोबारा जाने लगा हूँ, मैं तो कंपनी भी सेटअप कर रहा हूँ। तो ऐसी चीज़ है कि you can't, मतलब अगर कोई मुझसे पूछे कि साहिल तो रिटायर कहाँ होगा, आई वुड से मैं तो इंडिया आऊँगा।
हाँ नहीं सही बात है।
मैं तो आज भी बोलूँगा कि मैं तो इंडिया रिटायर होऊंगा, क्योंकि यहाँ पे जो मेरी वर्किंग ईयर्स हैं उसको मैं सॉर्ट ऑफ काम कर सकता हूँ यहाँ पे, मैं उसको एंजॉय कर सकता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
बट जैसे ही बियॉन्ड अ सर्टन लेवल आप you know आप लाइफ में पहुँच जाते हो कि यार अब ये नहीं हो पा रहा, फिर आपको लगता है कि यार नहीं अब यहाँ पे करना मुश्किल है।
हम्म
हालांकि लोग करते हैं, people have a different opinion all together, but मुझे ऐसा लगता है कि uh, मेरे जब मैं I would have enough money, I would rather take all that money to India, make a difference and then I would want to retire there, ठीक है।
हाँ हाँ हम्म hmm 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 हम्म
बट हाँ, नॉट बैड, यहाँ पे भी रह के ठीक है, वहाँ पे रह के ठीक है।
हाँ हाँ
अपने पर्सपेक्टिव, I think perspective gain करना ज़रूरी है ना। कई लोग कहते हैं कि यार मैं तो चालीस की उम्र में रिटायर होना चाहता हूँ, मैं नहीं होना चाहता, बट कई लोग ऐसा करते हैं, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल हाँ
तो ठीक है, अब चालीस के बाद तुम क्या करोगे, फिशिंग करोगे, ट्रैकिंग करो तो यहीं पर रहो, वरना इंडिया जाके अपने एक आईटी कंपनी खोल के और काम करना चाहते हो तो इंडिया जाओ, है ना।
हाँ सही बात। हाँ सही बात है। हाँ हाँ ना बिल्कुल बिल्कुल सही बात है।
मतलब अलग अलग चीज़ है।
मतलब मतलब मेरे लिए तो ये पैसे से रिलेटेड नहीं है ना ऐसा है कि मैं कब रिटायर होऊंगा। मतलब मुझे क्योंकि क्योंकि मैं तो मैं तो वही चा- वही कर रहा हूँ जो मैं चाहता था हमेशा से ही।
मैं यही करना चाहता था कि यार ये कर लो यार वो कर लो। और एक ये फीलिंग है राइट ये एक्सपीरियंस है। मतलब अब अभी मैं सोचता हूँ यार कई बार मैं सोचता हूँ कि यार यार आ, मुझे ना यार घर पे रहना है यार मुझे ऑफिस जाना ही नहीं है। ये हमारे प्री कोविड वाली बात चल रही है।
हाँ। हम्म।
तो जब कोविड आया तो यार मैं दो एक दो हफ्ते में बड़ा खुश हुआ यार मैं कहीं नहीं जा रहा, मैं दरवाजे बंद करो यार काम कर लो, थोड़ा टीवी देख लो, थोड़ा सा जो मैं करता हूँ वो कर लिया या कुछ ऐसा कुछ और कर लिया। लेकिन यार being a human like no कब तक तुम ऐसे लोगों से बिना बात कर रहोगे राइट? तुम you have a need of of no with like talking to someone या थोड़ा हल्का सा इंटरेक्शन भी ठीक है, हाई बाय कर दिया या just like having calls with each other like no same presentation है, प्रेजेंटेशन रूम में है, साथ में लंच करने जा रहे हैं, वो आपकी एक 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 बनी हुई है चीज़।
ज़रूर। हम्म।
तो लाइक नो कब तक आप उसको ऐसा करोगे यार नहीं यार कब तक नहीं, तो फिर अब मुझे लगता है कि यार नहीं यार मुझे भी यार कहीं हाइब्रिड एटलीस्ट तो जाना चाहिए।
हाँ।
तो सेम चीज़ है जैसे मैं छुट्टी भी कह रहा हूँ मुझे लगता है यार बड़ा काम है यार आजकल मैं थोड़ा छुट्टी लेता हूँ, पाँच दिन छुट्टी ले लो आप, पाँच दिन लगता है यार यार फिर ना ऐसा मन करता है याद आने लग जाती है यार ऑफिस में यार हाँ हाँ नहीं ऑफिस की भी ऑफिस की भी ऐसे है कि यार यार ऑफिस का मैं मिस करता मैं, मैं यार टीम का थोड़ा काम मिस करता चलो थोड़ा जाके ना कुछ कर लेते हैं।
हम्म। खाना नहीं बना, सफाई नहीं हुई, <laughs> फिर आवाज आनी शुरू हो जाती। हाँ।
तो आपके ना एक थोड़ा सा ना अंदर से रहता है कि यार चलो वो you miss that like no जैसे खाना भूख लगती है तो खाना ऐसा रहता है ना आदमी तो पाँच दिन आदमी मिस करता है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि यार नहीं मैं जाऊँ वापस दोबारा और थोड़ा सा काम करूँ, तो दैट फीड्स योर हंगर.
हाँ।
तो मुझे लगता है कि पता नहीं रिटायरमेंट कैसा होता है। <laughs> तो मैं तो मतलब इसलिए मैं इसको बैलेंस रखता हूँ लाइक कि ऐसा ना हो कि मैं इतना ज़्यादा उब जाऊँ कि मुझे लगा यार मैं रिटायर होऊंगा।
हम्म।
इफ यू बैलेंस इट तो you never feel like retiring. तो जो जब तक हाथ पैर चल रहे हैं तो, तो मैं यही करता हूँ। मतलब मुझे तो कोई ऐसा लगता नहीं कि इसमें कोई प्रॉब्लम भी है मेरे को।
करेक्ट करेक्ट नहीं नहीं अच्छा है definitely.
हाँ
So I think conversation से यही निकल के आता है कि it's life is filled with perspective है ना?
हाँ हम्म
आप क्या करना चाहते हो डिपेंडिंग आपके क्या मोटिव्स हैं, और उन मोटिव्स के अंदर कुछ कुछ मोटिव्स में आपको इंडिया बेटर सूट करेगा, कुछ मोटिव्स में I think Canada better suit करता है depending on the kind of person you are और आपके क्या यू नो लाइफ में आप क्या अचीव करना चाहते हो।
बिल्कुल हम्म बिल्कुल बिल्कुल
So I think yes, great, बहुत ही अच्छा आपने इनपुट दिया।
हाँ
बहुत सारे लोगों को नौकरी ढूंढने का नया मोटिवेशन मिलेगा, एंड स्पेशली जो लोग यूएस से यहाँ पे आना चाह रहे हैं क्योंकि उनका यूएस में कुछ नहीं हो जा हो पा रहा है, तो यू नो उन लोगों के लिए भी काफ़ी है।
हाँ हम्म हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो what are your thoughts on on the closing end?
ना I think like Canada is good. मतलब ऐसा आई मीन देखो हर कोई आता है तो थोड़ा क्रिप तो करता ही है, that is human nature. But I think उससे भी ज़्यादा चीज़ ये है कि आपकी ज़रूरत क्या है, है ना।
Hmm.
कोई यूएसए मुझे लगता नहीं है कि ये सोच के आएगा कि मैं जाके कनाडा सेटल होऊंगा। किसी का ग्रीन कार्ड है तो बोलेगा नहीं मैं क्यों जाऊँ उधर।
Hmm.
बट अगर आपको लगता है कि यार आपका वहाँ एक्सपायर हो रहा है वीज़ा, कुछ इशू है, तो मुझे लगता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम कंपनियाँ बोलती हैं ठीक है वहाँ से काम कर लो।
Hmm.
और यहाँ पे लिविंग सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं है, जैसे मतलब उनका किसी को आइडिया लगे कोई बुरा तो ऐसा कुछ नहीं है। इस living situation is same as same as US, but it just like you will earn little less, you have to pay little more taxes. But overall picture, if you decide to stay here till retirement, till like no life, तो Then it's like बोलते ना कि सेम ही है। आप अभी पैसा ज़्यादा पे कर दो बट आपको बाद के बेनिफिट ज़्यादा हैं।
हाँ। हम्म।
तो वो सब चीज़ें बैलेंस आउट हो जाती हैं। और विच एंड मुझे लगता है कि बाकी इंडिया में भी जो देख जो बोलते हैं ना कुछ लोग उनको कुछ करना है या ये करना है तो मतलब उनके लिए भी Canada is good but depend करता है कि आपकी प्रायोरिटीज़ क्या आपको लगता है कि फैमिली है ये है तो इनिशियली कुछ साल तो आपको स्ट्रगल रहेगी।
हम्म।
तो अगर आप उसके लिए रेडी हो तो I think it's it's a great place to live.
Correct. नहीं ठीक है, thanks a lot for coming on the show and thanks for sharing your opinion.
हाँ no thanks for inviting. हाँ
तो लेट्स सी लोगों का क्या फीडबैक है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
ठीक है जी, चलो थैंक यू।
<laughs> ओके हाँ थैंक्स।